सो हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर, ठीक है। एंड uh, जैसे कि आप सबको पता है, ठीक है, लास्ट थ्री लेक्चर्स के अंदर हमने कंप्लीट कर लिया था, 1.1 हो गया था हमारा, ठीक है, 1.2 भी हो गया था, और आज हम जो है वो पढ़ेंगे हमारा 1.3 जो रहने वाला है हमारा किसका, Teacher Education का, ठीक है। तो आप सबने वो वाले लेक्चर्स देख लिए होंगे आशा करता हूँ, और आप सभी को हेल्पफुल भी रहे होंगे आप सबके लिए। तो अगर आपके लिए हेल्पफुल रहे हैं, ठीक है, तो आपका ऐसे ही सपोर्ट मिलना चाहिए हमें, ठीक है, और हम भी आपको ऐसे ही सपोर्ट करते रहेंगे। तो देखो यहाँ पे आज जो हमारा रहने वाला है that's of 1.3, और जो रहेगा Teacher Education after Independence, जिसके अंदर आपके तीन मेन कमेटीज़ हैं। बहुत सारे हुए बेसिकली, अगर after Independence देखें तो बहुत सारी कमीशंस बनाई गई, ठीक है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई, बहुत सारी आई, लेकिन हमारे सिलेबस के अंदर ओनली थ्री हैं। और आपको ध्यानपूर्वक मुझे सुनना है, ठीक है, और इस चीज़ की मैं गारंटी देता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके जो भी इसके रिलेटेड जो भी इश्यूज होंगे, डाउट्स होंगे, वो सारे क्लियर होने वाले हैं। तो बने रहे हमारे साथ, ठीक है, एंड तक वीडियो को ज़रूर देखें। और बाकी जैसे ही ये ख़त्म हो जाएगा तो मैं इसका कंप्लीट पीडीएफ आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है। उसके लिए आपको हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना है, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो बच्चों को, ठीक है, ताकि सबकी हेल्प हो पाए। और शुरू करते हैं यहाँ पे। देखो, post independent teacher education after independence, इसके अंदर आपके तीन कमेटीज़ हैं, ठीक है। क्या है, तीन कमेटीज़ हैं। एक तो University Education commission है, ठीक है, 1948-49 वाला, और फिर आपका है Chattopadhyay committee report 83-85 and Kothari commission 1964-66, ठीक है। तो ये आपके तीन है और आपको तीन ही करने हैं, ठीक है। और इन रिपोर्ट में से या इन कमीशन में से कोई आपको एक थ्री मार्क्स के अंदर भी आ जाएगा। यहाँ तो आपको 1.1 से आ सकता है थ्री मार्क्स के अंदर, ठीक है, अभी सुन लो मेरे से, ठीक है, बाद में भी सुनना है आपने। यहाँ तो 1.1 से आ जाएगा कि मीनिंग क्या है Teacher Education का। तो जब भी आपको अगर मीनिंग आ जाता है, ठीक है, जब भी आपको मीनिंग आ जाता है थ्री मार्क्स के अंदर, तो आप सबसे पहले तो थोड़ा सा Introduction दोगे, ठीक है, then आप जो है वो डेफिनेशंस कर लेना दो की दो जो मैंने आपको करवाई है, ठीक है। एक तो मैंने आपको एन सी टी ई की करवाई थी और दूसरा मैंने आपको करवाई थी किलपैट्रिक की, ठीक है। तो वो आप दोनों जो है वो कर लोगे, ठीक है, उससे ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत नहीं अगर मीनिंग आता है सिंपल तो। उसके बाद अगर आपको थोड़ा सा और इलेबोरेट करना होगा तो नेचर वगैरह वो लिख सकते हो आप, क्योंकि मीनिंग अंडर ही आता है वो सारी चीज़ें। तो अभी हम यहाँ पे वन बाई वन देखेंगे, ठीक है। थोड़ा सा पहले हम इनके बारे में देखेंगे कि after Independence जो Teacher Education था उसमें क्या बदलाव आए, ठीक है। तो देखो कहते हैं कि after Independence of India, यानी जैसे हमारा देश जो आज़ाद हुआ, the emergence of democracy resulted in new hopes and aspirations and demand on education.
डिमांड ऑन एजुकेशन, हाँ ठीक है, कि जैसे हमारा देश आज़ाद हुआ, ठीक है, जिसकी वजह से क्या हुआ कि एमरजेंस ऑफ डेमोक्रेसी आई, ठीक है, लोकतंत्र आया, आप सबको पता है, जिसकी वजह से क्या हुआ कि नई आशाएँ, ठीक है, नई एस्पिरेशन जो है वो सामने आई, ठीक है, या उत्पन्न हुई लोगों के बीच में, एंड जो डिमांड है एजुकेशन की वो भी बढ़ गई, ठीक है। तो डिमांड ऑफ एजुकेशन लिख दो यहाँ पे। और immediately after independence several efforts, यानी बहुत सारी जो है वो एफर्ट्स कोशिशें की गई, to made made efforts were made to tackle the problems and demand of education, यानी जो भी प्रॉब्लम्स आ रही थी या फिर डिमांड थी एजुकेशन की, उनको टैकल करने के लिए बहुत सारी जो है वो एफर्ट्स लगाई गई after Independence, या बहुत सारी जो है वो प्रोविजंस पॉलिसीज बनाई गई, and deficiencies in teacher education जो भी थी उनको फाइंड आउट किया गया, ठीक है, और उनके ऊपर सूटेबल जो है वो एक्शंस लिए गए या अप्रोप्रिएट एक्शंस जो है वो लिए गए After Independence. और efforts are made to make teacher education accessible in terms of pre service and in service teachers. तो मतलब जो भी प्री सर्विस प्रोग्राम हुआ करते थे या इन सर्विस प्रोग्राम हुआ करते थे, उनके लिए जो Teacher Education थी उसको असेसिबल बनाया गया, ठीक है, ताकि वो आसानी से उसको जो है वो असेस कर सकते थे। असेस करना क्या होता है, यानी कहाँ तक कहीं तक पहुँचना है ना, टू रीच आउट समथिंग है ना, यानी उसके पास पहुँचना। तो वही आ गया कि बहुत सारी एफर्ट्स जो है वो यहाँ पे कोशिशें की गई। यहाँ पे कुछ हम देखेंगे कि क्या क्या एक्शन लिए गए, ठीक है, After Independence. तो सबसे पहले क्या हुआ, expansion of pre service teacher education जो है उसको बढ़ावा दिया गया, ठीक है, एक्सटेंड किया गया, ठीक है, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस खोले गए, ठीक है, प्रॉपर मान्यता दी गई, ठीक है, बहुत सारी एजेंसीज आई जो कंट्रोल करने लगी किसको, Teacher Education को। And stabilization and expansion of in service teacher education, उसका भी जो है वो स्टेबलाइजेशन हुआ एंड एक्सटेंड किया गया, यानी एक्सपेंड हुआ किसका, इन सर्विस, यानी जो ऑलरेडी सर्विस कर रहे थे टीचर उनके लिए भी जो है बड़ी सारी प्रोविजंस पॉलिसीज फ्रेम करी ताकि उनकी भी जो प्रोफेशनल ग्रोथ है वो कंटिन्यूस चलती रहे, ठीक है। जैसे कि वो ऑलरेडी अगर जॉब कर रहे हैं, टीचिंग प्रोफेशन में है, तो उसके साथ साथ उनकी जो प्रोफेशनल ग्रोथ है वो भी होती रहे। तो इसके लिए भी उन्होंने बहुत सारी जो है वो पॉलिसीज प्रोसीजर्स वगैरह लेके आए। बहुत सारे प्रोग्राम्स जैसे हमने देखा वहाँ पे इन सर्विस ट्रेनिंग प्रोग्राम वगैरह लेके आए। फिर यहाँ पे बहुत सारी कमीशंस भी बनाई गई, ठीक है, टू रिव्यू करने के लिए कि अभी करंट सिचुएशन कैसी है, क्या क्या डेफिशिएंसीज हैं, क्या क्या डिस्पेरिटीज़ हैं, इनको कैसे रिमूव कर सकते हैं, ये जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं कैसे कम कर सकते हैं। तो उसके लिए उन्होंने बहुत सारी कमीशंस भी बनाई। After independence have taken initiatives to upsurge the teacher education को बढ़ावा देने के लिए। तो इसमें आप क्या करोगे, देखो थोड़ा सा आप पहले लिखोगे डायरेक्टली, आप अगर कमीशन पे चलाते हो तब भी कोई बात नहीं, लेकिन यहाँ पे मैंने थोड़ा थोड़ा इनके बारे में लिखा हुआ है पहले, तो आप ये नाम लिख देना, ठीक है। इसका एक क्या करोगे आप, एक ट्री या फिर ऐसे कर लो स्पाइडर मैं बना के आओगे, ठीक है, स्पाइडर मैं बना के आओगे, जो जो मैंने कमीशन यहाँ बनाई गई है जिनके नाम लिखे हुए हैं यहाँ पे, ठीक है, तो उसके चारों ओर आप इनके नाम लिखोगे। देन जो आपके सिलेबस में है उनको एक्सप्लेन कर देना, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि सफिशिएंट है या हमारे लिए ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, तो लर्न करने की तो मैं गारंटी दे देता हूँ कि जो मैंने मटेरियल बनाया है अगर इसको ये भी लर्न नहीं होगा ना आपसे तो फिर कुछ लर्न नहीं होगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे University Education commission 1948-49 पहली कमीशन थी After Independence, ठीक है, जिसके चेयरमैन थे राधाकृष्णन कमीशन भी कहा जाता है, और डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो थे हमारे इसके कमिश्नर सॉरी चेयरमैन थे। और इन्होंने करा suggested theory and practical training, इन्होंने सजेस्ट करा, ठीक है, या रिकमेंड करा कि बच्चों को थोड़ा थ्योरी भी सिखाओ और उसके साथ साथ प्रैक्टिकल ट्रेनिंग भी दो, और जो कोर्स होगा वो फ्लेक्सिबल होना चाहिए। फ्लेक्सिबल मतलब अगर कहीं पे अपडेट करने की ज़रूरत पड़ती है तो हम उस पर चेंजेस कर सकें, ऐसा जो है वो कोर्स होना चाहिए, ठीक है। और जैसे जैसे नीड्स जो है वो सोसाइटी की चेंज हो रही है उसके हिसाब से भी हम उसमें डिज़ायरेबल चेंजेस ला सकें, ऐसा हमारा कोर्स होना चाहिए। And adaptable to social situation, वही आ गया कि अकॉर्डिंग जैसे जैसे नीड्स, जैसे जैसे हमारी जो सोसाइटी के ट्रेंड है वो चेंज हो रहे हैं उसके हिसाब से हम उसको अडाप्ट कर सकें, समझ आई। तो वैसा कोर्स होना चाहिए। और remodelling of teacher training programmes in India, मतलब उसका जो आकार है उसको ही चेंज कर दिया, ठीक है, कि जैसे हम पढ़ेंगे नीचे इसमें एलेबोरेट के अंदर, क्योंकि आपके सिलेबस के अंदर है ये पर्टिकुलरली अलग से, तो वहाँ पे देखेंगे हम, ठीक है, क्या क्या इनके एम्स थे कमीशन के, क्या क्या इन्होंने रिकमेंड करा, तो वो हम सारा लॉन्ग में देखेंगे। लेकिन अब थोड़ा सा आपको Introduction के अंदर थोड़ा थोड़ा लिखना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा। अब देखो सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन 1952-53 सेकंड आ गया, ठीक है। अब इनका कमीशन का नाम जो है इसको कहा जाता है मुदलियार कमीशन, ठीक है। और इन्होंने एनालाइज करा था problems of teacher and training programme in depth, मतलब गहराई के अंदर, गहराई में इन्होंने जो है वो टीचर जो ट्रेनिंग प्रोग्राम हुआ करते थे या प्रॉब्लम्स हुआ करती थी टीचर को, टीचर को या टीचर्स की, उनको एनालाइज करा, उनका विश्लेषण करा एंड रिकमेंड करा इन्होंने three types of teacher training institution. क्या करा, तीन प्रकार के टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन के बारे में, या फिर उन्होंने रिकमेंड करा कि ऐसे होने चाहिए या तीन प्रकार के हमारे पास टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन होने चाहिए। पहला तो इन्होंने बोला प्राइमरी टीचर के लिए प्राइमरी टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन, फिर सेकेंडरी टीचर के लिए secondary teacher training institution and training colleges होने चाहिए, ठीक है। तो ये रिकमेंड करा किसने, मुदलियार कमीशन है। उसके बाद देखो इन्होंने बोला कि training in co curricular activities, refresher courses and research work for M Ed programme, ये भी जो है वो होना चाहिए। यानी को करिकुलर एक्टिविटीज सह एक्टिविटी सॉरी सह पाठ्यक्रम गतिविधियाँ भी जो है वो उनकी भी ट्रेनिंग देनी है हमें टीचर को। रिफ्रेशर कोर्सेज लेके आओ, ठीक है, एंड रिसर्च वर्क भी होना चाहिए बीएड प्रोग्राम के लिए। फिर टीचिंग मेथड जो इन्होंने आपको रिकमेंड करे वो यही थे कि प्रोजेक्ट मेथड और एक्टिविटी मेथड, कि इससे जो है वो बच्चों को आपको ट्रेनिंग देनी है, ठीक है, समझ आई। प्रोजेक्ट मेथड आप सबको पता है जिसमें आपको एक प्रॉब्लम दी जाती है, देन आपको उस पर स्टडी करनी होती है, डेटा कलेक्ट करना होता है, ऑब्जर्व करना होता है, देन आप जो है उस पर कंक्लूजन लेके आते हो, देन आप सबमिट करवाते हो एक रिपोर्ट। तो ऐसे मेथड आपको यहाँ पे ये अपनाना है। और एक्टिविटी मेथड आ गया कि जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो हैं वो एक्टिवली पार्टिसिपेंट हों, ठीक है, तो वो आपको एक्टिविटीज़ वगैरह करवानी है उनको, जिससे जो है वो बच्चे एक्टिवली जो है वो चीज़ों को करें, एक्सपीरियंस करें चीज़ों को, एंड देन वो ज़्यादा से ज़्यादा सीखें। फिर आ जाएगा हमारा third one, that is the Kothari commission, जिसको 1964-66 कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्होंने क्या रिकमेंड करा था, थ्री लैंग्वेज फार्मूला, सबको पता है, ठीक है, जिन्होंने टीचिंग ऑफ इंग्लिश करा होगा। अब देखो यहाँ पे professional education for teacher essential for the qualitative improvement of education. इन्होंने कहा कि प्रोफेशनल जो एजुकेशन है यानी व्यावसायिक जो शिक्षा है टीचर के लिए वो ज़रूरी है अगर हमें क्वालिटेटिव इम्प्रूवमेंट करनी है एजुकेशन की, ठीक है, for the qualitative improvement of education. देखो क्वालिटेटिव इम्प्रूवमेंट इन कहने का मतलब है कि हम क्वालिटी एजुकेशन तभी इम्पार्ट कर सकते हैं जब हमारे टीचर क्या होंगे, क्वालिटी होंगे या उनके पास भी क्वालिटीज़ होंगी। तो इसके लिए इन्होंने कहा कि उनकी भी प्रोफेशनल एजुकेशन लेके आओ, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा उनकी प्रोफेशनल ग्रोथ हो टीचर्स की, एंड देन वो एकदम क्वालिटी एजुकेशन इम्पार्ट करवाएं, ठीक है। और उसके बाद देखो इन्होंने रिकमेंड क्या करा, ठीक है, इन्होंने रिकमेंड क्या क्या करा, पॉइंट नंबर वन की ड्यूरेशन जो है ट्रेनिंग फॉर प्राइमरी टीचर वो इन्होंने रख दी कि टू साल होनी, यानी दो साल की होनी चाहिए, टू इयर्स की, एंड वन ईयर होनी चाहिए ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए, यानी जिन बच्चों का ग्रेजुएट हो चुका है उनके लिए दो सॉरी एक साल का, ठीक है। उसके बाद देखो based on recommendation MA degree जो है वो ऐड की गई in education in the universities जैसे अलीगढ़, कुरुक्षेत्रा एंड कानपुर। तो इन्हीं की रिकमेंडेशन के आधार पर जो एमए की डिग्री है एजुकेशन में उसको ऐड अप कर दिया था अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में, या अलीगढ़ यूनिवर्सिटी ने, कुरुक्षेत्रा एंड कानपुर। उसके बाद देखो आ जाता है एनपीई यानी न्यू एजुकेशनल पॉलिसी या न्यू पॉलिसी एंड एजुकेशन, ठीक है, 1986। ये थोड़ा सा लिख देना यहाँ पे, पीएम राजीव गांधी थे उस वक्त, ठीक है। Made recommendations regarding the in service condition of teachers, academic freedom of teachers and in service education. तो इन्होंने कुछ रिकमेंडेशन दी, सुझाव दिए किसके रिगार्डिंग, इन सर्विस जो कंडीशंस होती थी टीचर्स की जहाँ पे वो जॉब करते हैं, ठीक है, तो उनको क्या क्या प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं वो सारी इन्होंने मतलब देखी, ठीक है, उसके ऊपर इन्होंने रिसर्च करी। देन इन्होंने रिकमेंड करा कि जहाँ पे टीचर जॉब कर रहा है, ठीक है, तो उसकी जो इन सर्विस कंडीशंस हैं उसके बारे में इन्होंने कुछ रिकमेंडेशन दी, ठीक है। एंड एकेडमिक फ्रीडम टीचर को कितनी होनी चाहिए एंड इन सर्विस एजुकेशन को भी इन्होंने ज़्यादा बढ़ावा दिया, ठीक है। अब देखो इंप्रूवमेंट इन द कंडीशंस या वर्किंग कंडीशन लिख दो सीधा यहाँ पे, ठीक है, improvement in the working condition लिख देना यहाँ पे, ठीक है, working conditions of teachers and the quality of teacher education, ठीक है, कि जो जहाँ पे भी वो काम कर रहे हैं उनकी जो वर्किंग कंडीशन है उसको इम्प्रूवमेंट, उसमें सुधार लाओ, ठीक है, उसको और बेहतर बनाओ, एंड जो क्वालिटी ऑफ Teacher Education है उसमें भी बढ़ाओ, उसको भी थोड़ा उसमें भी सुधार करो या उसको भी बढ़ावा दो, ठीक है। और removal of disparities and equalise करो एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी, वही आ गया कि जो भी असमानताएँ हैं उनको रिमूव करो और सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी दो, ठीक है, कि हर बंदा जो है वो एजुकेशन जो है उसको असेस करवाए। चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन, इन्होंने बोला कि चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन जो है उसको लेके आओ, ठीक है, बच्चे के हिसाब से, ठीक है, बच्चा जो है सेंटर पॉइंट होना चाहिए, ना कि टीचर के हिसाब से, मतलब टीचर सेंटर नहीं होना चाहिए। और एस्टेब्लिशमेंट ऑफ डाइट वगैरह ये आप सबको पता है इसी की देन है, यानी district institute of education training जो होते हैं हमारे, ठीक है। तो ये आ जाएगा एन पी ई 1986, ठीक है। अब एक मिनट रुकना, ठीक है, थोड़ा सा ब्रेक देना मेरे को। तो यहाँ तक हो गया मेरा, ठीक है, चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन हो गया, डाइट हो गया, ठीक है। और सबको पता ही है सेवन विंग होते हैं हमारे डाइट के, अलग अलग इनके फंक्शन होते हैं, वो आपको करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद देखो यहाँ पे आ गया आचार्य राममूर्ति कमेटी 1990 के अंदर, ठीक है। और इन्होंने क्या कर दिया, internship model for teacher training के लिए, इंटर्नशिप होती है आपकी, यस, तो वहीं से रिकमेंड करी थी इन्होंने। Teaching practice over a period of time, ठीक है, इन्होंने बोला कि टीचिंग प्रैक्टिस जो है वो ज़रूरी है, ठीक है। अगर हमें जो भी हमारा स्टूडेंट टीचर है उसके अंदर अगर टीचिंग स्किल्स डेवलप करनी है तो टीचिंग प्रैक्टिस जो है वो एक पीरियड के लिए होनी चाहिए, यानी कुछ ड्यूरेशन के लिए, कुछ टाइम पीरियड के लिए होनी चाहिए। उसके बाद आ जाता है हमारा N C F T E 2010, यानी national council for sorry national curriculum framework for Teacher Education, ठीक है। तो इनका मेन काम यही होता था, ये क्या करते थे, करिकुलम फॉर्मुलेट करते थे, बनाते थे और इम्प्लीमेंट करते थे फॉर Teacher Education के लिए। इससे ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत नहीं है।
अब आप सोच रहे होंगे कि क्या ख़त्म हो गया? ख़त्म नहीं हुआ, कहानी तो अभी शुरू यहाँ से होगी। ख़त्म नहीं हुआ, अभी कहानी हमारी शुरू यहाँ से होगी। अब हम यहाँ पे देखेंगे हमारे सिलेबस के अंदर जो फर्स्ट कमीशन है that is the University Education Commission 1948-49। तो Introduction लिखोगे आप थोड़ा सा इसके बारे में, ठीक है, कि फर्स्ट कमीशन After Independence थी, यानी आज़ादी के बाद पहली कमीशन बनाई गई, सेटअप करा गया इसको 1948 के अंदर, ठीक है। और उस वक्त चेयरमैनशिप, किसकी चेयरमैनशिप के अंदर? Sir doctor Sarvepalli Radhakrishnan. Very very important, लिख दोगे? लिख दोगे। उसके बाद देखो ये कमीशन जो है वो अपॉइंटेड की गई कब? नवंबर 1948 के अंदर, एंड इसने अपनी रिपोर्ट जो थी वो सबमिट करवाई अगस्त 1949। लिख लोगे? जी लिख लोगे। उसके बाद देखो commission appointed to look into the problems and prospects of Indian university education and to suggest improvements and extensions that might be considered desirable to suit the present and future requirements of the country. यानी इन्होंने बोला अपॉइंट करा इसको, ठीक है, कमीशन को, और फिर इनका मेन काम क्या था कि आपको जांच करनी है कि क्या क्या परेशानियां आ रही हैं, ठीक है, और जो भी हमारी इंडियन यूनिवर्सिटी एजुकेशन है, ठीक है, यानी यूनिवर्सिटी के जो अंदर जो एजुकेशन है उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं, ठीक है, और आपको सुजेस्ट करने हैं कुछ इम्प्रूवमेंट मेजर कि कैसे हम इसमें सुधार ला सकते हैं, ठीक है, जो कि हमारे लिए सही होंगी, ताकि जो भी हमारी प्रेजेंट एंड फ्यूचर रिक्वायरमेंट्स होंगी उनको वो सेटिस्फाई कर पाए। समझ आई? तो इनको बोल दिया। अब कमीशन के बारे में लिखोगे आप थोड़ा सा कि इसके अंदर टेन मेंबर्स थे, ठीक है, चेयरमैन वही आगे डी एस राधाकृष्णन, ठीक है, एंड फार्मर आप सबको पता है वो वाइस चांसलर भी थे बी एच यू के, यानी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के, और सेकंड प्रेसिडेंट भी थे इंडिया के। अब देखो इन्होंने क्या करा कि सिक्स क्वेश्चनेयर बनाए पहले, ठीक है, क्वेश्चनेयर आप सब समझते हो, ठीक है, क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, ताकि किसी की राय लेनी हो तो आपको पता है वहाँ पे ऑप्शन दिए जाते हैं उनको, ठीक है, और मेल के थ्रू भेजे जाते हैं, आपको पता है क्वेश्चनेयर होते हैं, कुछ शेड्यूल भी होते हैं। शेड्यूल में क्या होता है कि जो क्या बोलते हैं उसको हम इन्यूमरेटर होता है वो खुद फिल करता है आंसर, लेकिन क्वेश्चनेयर में आपको भेजा जाता है, ठीक है, जैसे आपको पता है हमारा नेक एन डब्ल्यू सी जो है वो आपको सेंड करता है कि बताओ इस कॉलेज के बारे में, ठीक है, आप रेटिंग देते हो बाद में फिर कि हाँ हमारा कॉलेज जो है वो यहाँ पे लैब है, यस है, प्लेग्राउंड है, यस है, तो जो चीज़ें आपको पसंद नहीं होती आप वहाँ पे उसके हिसाब से रेटिंग देते हो, तो वो एक टाइप का क्वेश्चनेयर होता है। इन द सिमिलर वे में इन्होंने क्या करा कि क्वेश्चनेयर तैयार करे और सिक्स हंड्रेड लोगों को भेजे गए। ऐसे लोग, ऐसे नहीं कि जनरल पब्लिक को भेजे, इन्होंने उन लोगों को भेजे जो कहीं ना कहीं एजुकेशन के फील्ड से जुड़े हुए थे, ठीक है, और इंटरव्यू वगैरह लिए इन्होंने, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटर के, ठीक है, जो भी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन हैं रिलेटेड टू एजुकेशन, ठीक है, बच्चों के लिए, ठीक है, एंड एजुकेशनिस्ट्स के। फिर इन्होंने जो है वो डेटा कलेक्ट करा एंड then जो है वो रिकमेंडेशंस वगैरह दी।
समझ आई? तो aim and objectives of the commission वही आ गया, कुछ इन्होंने बताया, ठीक है, कुछ उद्देश्य बताए, ठीक है। इन्होंने बोला university have to provide leadership in politics, administration, education, industry and commerce. ये वही आ गया कि यूनिवर्सिटी को जो है वो प्रोवाइड करनी है लीडरशिप इन पॉलिटिक्स के अंदर, राजनीतिक जो होती है हमारी, एडमिनिस्ट्रेशन हो गया, ठीक है, एजुकेशन के अंदर, इंडस्ट्री के अंदर एंड कॉमर्स के अंदर, इनके अंदर जो है वो लीडरशिप क्वालिटीज़ बिल्ड करनी है, ठीक है। पहली बात तो ये है यूनिवर्सिटी को किसके अंदर जो भी वही गेन कर रहा है या ट्रेनिंग कर रहा है। प्रोड्यूस इंटेलेक्चुअल एडवेंचर्स, समझ आई कि यूनिवर्सिटी को बुद्धिजीवी पैदा करने हैं, समझ आई। स्पिरिचुअल डेवलपमेंट करनी है, किसकी, किसकी स्पिरिचुअल डेवलपमेंट करनी है, आध्यात्मिक विकास करना है बच्चों का, ठीक है। उसके बाद देखो education should discover the innate qualities of a person and develop them through training. Innate क्या होती है, जन्मजात। देखो हर बंदे के अंदर क्या होता है कि जन्म से कुछ ना कुछ क्वालिटीज़ होती हैं, बस हमें ज़रूरत होती है उनको तराशने की। तो इन्होंने भी वही कहा कि जो भी उनके अंदर जन्मजात से क्वालिटीज़ है ना, उनको तराशो, कैसे, ट्रेनिंग से, समझ आई, शेप करो। और आई यू बी ई क्या है ये, inter university board and के, आप सबको पता है, central advisory board of education, ये वही आ गया। Recommend the appoint of commission, इन्होंने रिकमेंड करा कि अपॉइंट करो commission, and commission report consist of two volumes थे। पहला वॉल्यूम जो था उसके अंदर रिकमेंडेशन लिखी रखी थी इन्होंने, और सेकंड वॉल्यूम था उसके अंदर था data used for the study, जो भी इन्होंने डेटा यूज़ करा था ना स्टडी के लिए, वो उसके अंदर था सेकंड वॉल्यूम के अंदर। लिख दोगे इंपॉर्टेंट है, यस इंपॉर्टेंट है, क्वालिटी है, यस क्वालिटी है, तो आपको क्वांटिटी मिलेगी भी नहीं यहाँ पे, क्वांटिटी भी मिलेगी और, और क्या मिलेगा आपको, क्वांटिटी प्लस क्वालिटी भी मिलेगी, ठीक है। तो आपकी बुक पे तो बहुत ज़्यादा लिख रखा है इन्होंने, जो कि बिल्कुल ही एकदम वेग है, काम का नहीं है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे रिकमेंडेशन क्या थी इनकी, राधाकृष्णन कमीशन जो थी हमारी, तो इन्होंने बोला एम ऑफ यूनिवर्सिटी एजुकेशन क्या होनी चाहिए, ठीक है। तो पहली बात तो इन्होंने बोल दिया कि हमें योग्य सिटीज़न जो है वो एबल है, ये एबल सिटीज़न जो है वो प्रोड्यूस करने हैं, ठीक है। Who can take up national responsibilities in various field, यानी अलग अलग फील्ड के अंदर जो कि नेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को ले सके और उसके ऊपर कार्य कर सके और हमारे देश का विकास कर सके। समझ आई, समझ आई। प्रोफेशनल एंड वोकेशनल एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड कराओ उनको, ठीक है। व्यवसायिक और वोकेशनल वही आ गया कि जैसे कोई पर्टिकुलर ऑक्यूपेशन के लिए रेडी करना है उनको, जैसे ट्रेड के लिए करना है, कॉमर्स के लिए करना है, टेक्नोलॉजी करने के लिए करना है, तो उनके अंदर वैसी ही स्किल जो है वो डेवलप करो, ठीक है। तो वोकेशनल एजुकेशन को भी इन्होंने बोला कि हमारे एम होने चाहिए यूनिवर्सिटी एजुकेशन के, कि जिससे बच्चों को वोकेशनल एजुकेशन भी प्रोवाइड होनी चाहिए, सो that उनके अंदर स्किल्स डेवलप हों, ताकि वो किसी पर्टिकुलर ऑक्यूपेशन के अंदर जो है वो जॉब या फिर एम्प्लॉयमेंट ले सकें। फिर प्रिजर्व करो and develop the culture and civilization of the country. ये वही आ गया कि जब भी हम एजुकेशन प्रोवाइड करें तो उससे हमारा जो कल्चर है उसका संरक्षण होना चाहिए, प्रिजर्व होना चाहिए एंड उसका विकास होना चाहिए, ठीक है, जो भी हमारी सभ्यता है एंड कल्चर जो हमारा है, संस्कृति। इनोवेशन एंड आइडियाज़ वही आ गया कि ज़्यादा से ज़्यादा ऐसी चीज़ें लेके आओ जिससे बच्चों के अंदर जो है वो इनोवेटिव आइडियाज़ आएँ, ठीक है, क्रिएटिविटी डेवलप हो, वही आ गया। Educate the mind and soul of students, वही आ गया। इंस्टिल मॉरल एथिकल वैल्यूज जो है वो कल्टीवेट करनी है, ठीक है, यानी उनका हमें क्या करना है, विकसित करना है, क्या एथिकल यानी नैतिकता की भावना है, मॉरल वैल्यूज़ जैसे सही क्या है गलत क्या है, ठीक है। और जियो और जीने दो किसका वो है मोटो, एथिकल वैल्यूज़ होती है ये, ठीक है, जियो और जीने दो। जैसे कि कोई जानवर है यहाँ पे आपके काम का नहीं है तो ऐसे थोड़ी ना कि उसको मार दो, नहीं, जियो और जीने दो। अब देखो यहाँ पे डेवलप करो spirit of universal brotherhood and national integration, यानी राष्ट्रीय एकीकरण, मतलब ऐसी भावना उत्पन्न करनी है हमें बच्चों के अंदर कि उनके अंदर भाईचारा उत्पन्न करना है, ठीक है, एंड राष्ट्रीय एकीकरण, ठीक है। और उसके बाद आ जाएगा development of spirit and students to ensure equality, fraternity and social justice to all, ये वही आ गया, समझ आई, समझ आई, ठीक है। तो इसमें कुछ है नहीं इतना समझाने वाला। अब देखो टीचिंग स्टाफ के बारे में इन्होंने क्या रिकमेंडेशन दी, तो इन्होंने बोला improve the teachers quality and qualification, उसको बढ़ावा दो, समझ आई, समझ आई कि जो टीचर की क्वालिटी है ना उसको बढ़ावा दो। टीचर की क्वालिटी कैसे बढ़ा सकते हैं सर, Teacher Education की क्वालिटी बढ़ा दो, ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी टीचर क्वालिटी, समझ आई। Four categories of university teacher इन्होंने इनके हिसाब से था, पहले प्रोफेसर हुआ करते थे, रीडर्स एंड लेक्चरर्स और इंस्ट्रक्टर्स, ठीक है। Pay scale and service condition जो है वो इम्प्रूव कर दो, ठीक है, उनको थोड़ा अच्छी बना दो, ठीक है। फिर उन्होंने ये भी रिकमेंड करा कि लीव होनी चाहिए फॉर टीचर के लिए, टीचर्स के लिए टू परस्यू हायर स्टडीज़, मतलब अगर कोई टीचर जो है वो हायर एजुकेशन जो है वो करना चाहता है तो उसके लिए लीव की भी प्रोविज़न होनी चाहिए, और प्रमोशन बेस्ड ऑन मेरिट के आधार पर जो है वो प्रमोशन देनी चाहिए, ठीक है। और एज ऑफ रिटायरमेंट इन्होंने बोल दिया कि सिक्सटी होनी चाहिए, और जो प्रोफेसर हैं उनके लिए सिक्सटी फोर। और इन्होंने बोल दिया कि definite rules regarding the provident fund, PF जिसको बोलते हैं हम, और leaves and working hours should be followed. तो इन्होंने बोला कोई प्रॉपर शेड्यूल होना चाहिए, ठीक है, कि लीव छुट्टी कब देनी है, ठीक है, उसके लिए क्या प्रोसीजर होगा, वर्किंग आवर्स कितने होंगे स्कूल या यूनिवर्सिटी के अंदर, सॉरी स्कूल नहीं यूनिवर्सिटी के अंदर, वो भी इन्होंने बोला कि फॉलो करने हैं कुछ डेफिनेट रूल्स एंड रेगुलेशन। तो ये आ गया हमारा टीचिंग स्टाफ के रिलेटेड। फिर course duration and working day कितने बोले इन्होंने, उसके ऊपर क्या रिकमेंडेशन थी, तो इन्होंने बोला कि admission to university education should be after intermediate examinations after twelve years of school education के बाद ही आपका जो है वो यूनिवर्सिटी में एडमिशन होना चाहिए, ठीक है। First degree should be after three years के बाद ऑफ कॉलेज एजुकेशन, उसके बाद आपको डिग्री मिलेगी, ठीक है, जब आप ग्रेजुएट हो जाओगे। वर्किंग डेज इन्होंने बोला कि कॉलेज में कितने होने चाहिए, वन एटी डेज होने चाहिए एक्सक्लूडिंग एग्जामिनेशन डे, यानी एग्ज़ाम डे को छोड़कर उसके बिना आपके जो वर्किंग डे होंगे वो कितने होंगे, one eighty plus exam days, ठीक है।
और maximum number of students for a teaching university कितने होने चाहिए, थ्री थाउजेंड बोल दिया इन्होंने, ठीक है, फिक्स्ड रख दिए। और जो भी एफिलेटेड यानी प्राइवेट कॉलेजेस होंगे वहाँ पे वन फाइव ज़ीरो ज़ीरो, समझ आई, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। उसके बाद इन्होंने बोल दिया कि establishment of intermediate college at each province, यानी हर एक प्रोविंस जो होगी हमारी, ठीक है, वहाँ पे क्या होना चाहिए, इंटरमीडिएट कॉलेज एस्टेब्लिश करो। And opening of occupational institution वही आ गया, ठीक है। और organisation of refresher courses by university for teachers, वो भी आपको ऑर्गेनाइज करने हैं, समझ आई क्या, रिफ्रेशर कोर्सेज। तो ये था। अब रिसर्च एंड ट्रेनिंग को भी इन्होंने ज़्यादा रिकमेंड करा, उसके ऊपर भी इन्होंने प्रमोट करने के लिए कुछ रिकमेंडेशन दी कि regulation for M A and M S C should be uniform in all universities, कि जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन होंगे ना एम ए और एम एस सी के लिए हर एक यूनिवर्सिटी के अंदर वो सेम होने चाहिए। फिर उन्होंने बोला कि admission in P H D degree should be all India basis होनी चाहिए, ये नहीं है कि पर्टिकुलर स्टेट के आधार पर या अलग अलग राज्य में अलग अलग कोई तरीका होगा अपॉइंटमेंट करने का फॉर पीएचडी। इन्होंने बोला नहीं, अगर एडमिशन लेनी है पीएचडी में तो सबका यूनिफॉर्म प्रोसेस होना चाहिए और ऑल इंडिया बेसिस होना चाहिए, ठीक है। Scholarship for research work should be provide होना चाहिए। अगर कोई रिसर्च करना चाहता है, जैसे पीएचडी करना चाहता है, तो उसके लिए स्कॉलरशिप की प्रोविज़न होनी चाहिए। और फिर आ जाएगा last, that is the professional education भी देनी है हमें, ठीक है, यानी वही आ गया वोकेशनल बोल लो इसको, ठीक है, कि कमीशन इन्होंने रिकमेंड करा रिगार्डिंग दी प्रोफेशनल एजुकेशन, और इन्होंने डिवाइड कर दिए फाइव एस्पेक्ट के अंदर कि एग्रीकल्चर एजुकेशन हो गया जैसे, और commercial education, engineering and technology, legal education और मेडिकल एजुकेशन, ये इन्होंने रिकमेंडेशन दे दी, समझ आई कि प्रोफेशनल एजुकेशन भी दो। उसके बाद आ गया introduction of agriculture subject in all stages of education, primary, secondary and higher level तक जो है वो इंट्रोड्यूस कर दो कि उन सारे एग्रीकल्चर के सब्जेक्ट हर एक स्टेज ऑफ एजुकेशन, यानी प्राइमरी, सेकेंडरी, हायर एजुकेशन में। तो वो क्योंकि एग्रीकल्चर जो है वो हमारे इंडिया का आप सबको पता है, बहुत सारे पॉपुलेशन जो है बोला जाता है कि fifty percent of the India की पॉपुलेशन, सेवेंटी लिखा रहता है वैसे तो अभी तो फिफ्टी हो गया होगा, ठीक है, seventy percent of the Indian population कहा जाता है कि हमारी कहाँ पे है, इंगेज्ड इन एग्रीकल्चर सेक्टर। तो that's why it is very important to understand the agriculture concepts. तो इन्होंने बोल दिया कि एग्रीकल्चर के जो भी हमारे सब्जेक्ट हैं उनको हर एक स्टेज जो भी होता है, लेवल होता है एजुकेशन का, वहाँ पे उनको क्या कर दो, इनकॉर्पोरेट कर दो, ठीक है, या इंट्रोड्यूस कर दो, चाहे वो प्राइमरी, प्राथमिक, माध्यमिक या फिर higher level of education. Increase the engineering college जो है उसका नंबर जो है वो बढ़ा दो, ठीक है। इंक्लूजन कर दो general education and basis physical, basic physical engineering science in engineering course के अंदर, ठीक है, कि जनरल एजुकेशन को भी जो है एड अप कर दो, ठीक है, जो भी बेसिक फिजिकल इंजीनियरिंग साइंस है उसके साथ साथ, कहाँ पे, इंजीनियरिंग कोर्स के अंदर। फिर इन्होंने बोल दिया कि reorganisation of law colleges and students pursuing law degree, और उनका रीऑर्गेनाइजेशन करो, फिर से जो है उनका संगठन करो, ठीक है। और जो बच्चे लॉ डिग्री कर रहे हैं ना, वो should not be allowed to pursue other courses simultaneously, यानी एक साथ वो दूसरा कोर्स नहीं कर सकते, ठीक है, समझ आई, समझ आई, जो लॉ कर रहे हैं बच्चे, लॉ की degree. Medical colleges maximum number of admission should be hundred होनी चाहिए और hospital facility should be located in a single campus, यानी उसी कैंपस के अंदर, मेडिकल कॉलेजेस कैंपस के अंदर ही आपका हॉस्पिटल फैसिलिटीज़ भी देनी चाहिए उनको, ताकि वो वहाँ पे प्रॉपरली फिजिकली एक्सपीरियंस कर पाएँ, चीज़ों को प्रैक्टिकली कर पाएँ। फिर रिलीजियस एजुकेशन वही आ गया कि ऑल एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के अंदर हमें स्टार्ट करना चाहिए काम with a few minute of silent meditation के साथ। फिर इन्होंने बोल दिया इंक्लूजन ऑफ टॉपिक्स लाइक जैसे गौतम बुद्धा वगैरह जो भी हैं हमारी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ रिलीजियस के रिलेटेड, उनको उनके बारे में सिखाना चाहिए, जैसे बुद्धा, सोक्रेट्स आपने सबने सुना होगा, जीसस, रामायण क्या लिखा है, रामानुजा, रामानुजा होगा ये, रामानुजा, पता है आपको रामानुजा कौन थे? गूगल पे करना है सर्च, मैथमेटिशियन थे, ठीक है। कबीर हो गए, गांधी जी, इनके बारे में आपको बताना है in the course of first year of degree के अंदर। सेकेंड ईयर में आपको यूनिवर्सल सॉरी यूनिवर्सलिस्टिक करेक्टर इंक्लूजन करनी है कोर्स के अंदर। और थर्ड के अंदर आपको सेंट्रल प्रॉब्लम क्या क्या है, फिलोसफी ऑफ रिलीजन भी इंक्लूडेड, ये आपको पढ़ाना है, ठीक है। तो ये आप लिखना होगा लिख देना है, बहुत लंबा हो गया, नहीं लिखना होगा तो कोई बात नहीं। तो जो मेन चीज़ होगी ना, वैसे ये थोड़ा थोड़ा ही लिखना, ठीक है, जो ऊपर है। उसके बाद क्या करना है आपको मैं बता दूंगा नीचे जो इंपॉर्टेंट चीज़ होगी, क्योंकि हम देखने हैं Teacher Education, समझ आई। तो इसमें था कुछ टीचर के रिलेटेड, दैट्स वाई मैंने ऐड कर दिया इसमें, ठीक है। Moral values of all religion should be include देनी चाहिए उनको कि क्या क्या हमें शिक्षा मिलती है, ठीक है। और develop a spirit religious tolerance, develop a spirit of religious tolerance and secularism की भावना जो है वो क्या करनी है उनके अंदर उत्पन्न करनी है। फिर मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन क्या होगा, ठीक है। तो इन्होंने बोला कि हिंदी लैंग्वेज जो है वो उसको प्रमोट करो क्योंकि ये हमारी यूनियन की लैंग्वेज है, ठीक है। और इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो हमारा मीडियम होना चाहिए हायर एजुकेशन के अंदर। और बाद में बोल दिया इन्होंने कि डेवलपमेंट ऑफ रीजनल लैंग्वेज जो है हमारी, उसका भी जो है वो विकास करना है, एंड फेडरल लैंग्वेज जो भी है जैसे हिंदी। और इन्होंने बोला कि सजेस्टेड करा इन्होंने कि यूज़ ऑफ देवनागरी स्क्रिप्ट जो हमारी है जिसमें हिंदी भाषा लिखी जाती है कि उसका ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करो। फिर बोला इन्होंने कि use of regional language with option to use federal language यानी हिंदी, ठीक है, उसके साथ साथ उसका उपयोग करना है हमें फॉर सम सब्जेक्ट और फॉर ऑल सब्जेक्ट के लिए भी आप कर सकते हो, समझ आई, समझ आई। उसके बाद एग्जामिनेशन या इवैल्यूएशन सिस्टम कैसा होना चाहिए, इन्होंने बोला कि ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट होने चाहिए। कैसे होने चाहिए, पेपर जो है वो ऑब्जेक्टिव टाइप होने चाहिए, ठीक है, और किसके बजाय, एसे टाइप टेस्ट के बजाय या एग्जाम के बजाय। फिर इन्होंने बोला कि हर यूनिवर्सिटी के अंदर should have permanent board of examination होना चाहिए, जैसे जैसे कि आजकल आपको देखने को मिलता है jammuuniversity के अंदर भी अपना एक एग्जामिनेशन बोर्ड है, ठीक है। उसके बाद देखो, सॉरी देखो, person having five year experience should be appointed as examiner, मतलब जिस भी बंदे को पाँच साल का एक्सपीरियंस है उसको आप एग्जामिनर जो है वो अपॉइंट कर सकते हो। और वाइवा वोस जो होता है examination should be only for professional and PG degrees के लिए वाइवा भी होना चाहिए, पर किसके लिए? प्रोफेशनल और पीजी डिग्रीज के लिए। फिर इन्होंने बोला कि uniform mark, uniform of marking should be adopted, uniform marking should be adopted, मतलब एक जैसा मार्किंग सिस्टम होना चाहिए, ठीक है। और जैसे इन्होंने बोला कि फर्स्ट क्लास रैंक जिनके सेवेंटी परसेंट से ऊपर है, सेकंड क्लास रैंक जिनके फिफ्टी फाइव से लेके सिक्सटी नाइन परसेंट है, और थर्ड क्लास जिनके फोर्टी से लेके फिफ्टी फोर परसेंट है। इंटरनल असेसमेंट टेस्ट भी होने चाहिए, ठीक है। और एबॉलिश कर दो ग्रेस मार्किंग सिस्टम जो होता है उसको ख़त्म कर दो। पहले हुआ करती थी ग्रेस मार्किंग, अभी भी होती है, जैसे देखते हो आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते हो तो वहाँ पे ग्रेस मार्किंग होती है। फिर स्टूडेंट एक्टिविटीज़ एंड वेलफेयर, इन्होंने बोला हर एक यूनिवर्सिटी जो भी है must have hospital and health service facilities होनी चाहिए, ठीक है, ताकि बच्चों को अगर कोई दिक्कत आ जाती है। उसके बाद देखो इनकरेज करा इन्होंने सोशल सर्विसेज, ठीक है, वॉलेंट्री बेसिस, अभी तो एनएसएस वगैरह आ चुके हैं। उसके बाद सैनिटरी इंस्पेक्शन होनी चाहिए कैंपस की, ठीक है, जहाँ पे भी बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, बिल्डिंग्स की, ठीक है, रूम्स की, किचन की, एरिया सराउंड कैंपस, कैंपस के आसपास जो भी एरिया है उसकी भी जो है वो सैनिटरी इंस्पेक्शन होनी चाहिए, ठीक है, जांच होनी चाहिए कि साफ़ सफाई है कि नहीं है, गंदगी तो नहीं है, टॉयलेट ठीक है कि नहीं है। उसके बाद all student should receive NCC training, ठीक है, मिलनी चाहिए इनको, वही बताया मैंने आपको। And office of dean should be established in colleges and university, ये वही आ गया कि डीन का ऑफिस होना चाहिए। Physical examination of students at the time of admission होना चाहिए and at least once in a year thereafter, मतलब जब आपका एडमिशन होगा तो वहाँ पे बच्चों का फिजिकल एग्जामिनेशन भी होना चाहिए और उसके बाद, उसके बाद साल में एक बार जरूर होना चाहिए। कंपलसरी फिजिकल ट्रेनिंग भी होनी चाहिए बच्चों के लिए, ताकि वो पढ़ाई के साथ साथ इंटेलेक्चुअल यानी कोग्निटिव विकास के साथ साथ फिजिकल डेवलपमेंट भी बच्चों की होती रहे। That's it. उसके बाद वुमेन एजुकेशन के बारे में इन्होंने वही बोला कि वुमेन कॉलेज जो है वो इस्टेब्लिश करो, ठीक है, उनके लिए भी प्रॉपर एडिक्वेट फैसिलिटीज़ जो है वो प्रोवाइड करो उनको, और कंडक्टिव एटमोसफेयर जो है वो डेवलप करो उनके लिए भी। Provide same facilities to women जैसे कि हम लड़कों को दे रहे थे, ठीक है। और prepare curriculum for them considering them as both women and citizen, consider करते हुए हमें उनका क्या करना है, करिकुलम डेवलप करना है। समझ आई, समझ आई। और उसके बाद क्या है, यूजीसी आप सबको पता है, ठीक है। इन्होंने बोला यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन जो है उसको अपॉइंट करो to supervise all the university जो भी इंडिया के अंदर है, और उनको जो भी फंड देने हैं एलोकेट करने हैं, ठीक है, दैट्स इट। और रिकग्निशन करनी है उनके ऊपर, सुपरविजन देख रेख करनी है उनकी, किसकी, यूनिवर्सिटीज़ की। फिर इन्होंने बोला रूरल यूनिवर्सिटीज़ भी जो है आप ओपन करो, ताकि जो भी लोग वहाँ पे रहते हैं वो वहाँ पे जैसे कि वोकेशनल एजुकेशन वगैरह गेन कर सकें, ठीक है। तो establish rural universities surround by rural colleges to meet the need of rural reconstruction in agriculture and industry, वही आ गया आर्ट एंड क्राफ्ट वगैरह प्रमोट, जो भी वहाँ पे वो सीखना चाहते हैं, जैसे लोकली कोई वहाँ पे चीज़ ज़्यादा चल रही है तो उनको वहाँ पे वो सिखाओ, समझ आई। तो दैट्स इट, इसी के साथ हमारा ख़त्म नहीं होता अभी, रुक जाओ। अब देखो बच्चा पार्टी ध्यान से सुनना, जो मैंने इससे पहले पढ़ाया आपको ऊपर, जो मैंने इससे पहले पढ़ाया आपको ऊपर, वो थी, थी इसकी क्या ओवरऑल रिकमेंडेशंस। अब जो बच्चे सोच रहे हैं कि बहुत लेंदी हो गया है, ठीक है, कैसे होगा, लेकिन उस उतना उतना टफ नहीं था, इस हिसाब से मैं बता रहा हूँ उतना टफ नहीं था। अब दो तीन बार रीड करो, एक बार तो मेरी वीडियो सुनो, उसके बाद दो तीन बार रीड करना, गारंटी देता हूँ, ठीक है, कहीं स्किप नहीं होगा कुछ भी। अब यहाँ से जो इंपॉर्टेंट कहानी शुरू होती है कि रिकमेंडेशन क्या थी बीएड के बारे में इनकी और Teacher Education के बारे में क्या थी, वो हम देखेंगे यहाँ पे, ठीक है, फिर ख़त्म हो जाएगी हमारी ये वाली कमीशन। तो देखो यहाँ पे बीएड के बारे में, यानी बैचलर ऑफ एजुकेशन जो होता है हमारा, तो इन्होंने बोला करिकुलम जो होगा, पाठ्यक्रम जो होगा बीएड कोर्स का, शुड बी फ्लेक्सिबल होना चाहिए, अडाप्टेबल होना चाहिए टू लोकल सर्कमस्टांसेस, यानी according to the need of society उसके हिसाब से होना चाहिए, एंड एडजस्टेबल होना चाहिए, अडाप्टेबल होना चाहिए, ठीक है, और फ्लेक्सिबल होना चाहिए। वही आ गया कि अगर कोई अपडेट करने की ज़रूरत पड़ती है as per needs of society, या फिर जैसे जैसे ट्रेंड चेंज हो रहा है तो उसमें हम चेंजेस ला सकें, सूटेबल या अप्रोप्रिएट चेंजेस ला सकें, ठीक है। तो ऐसा होना चाहिए, फ्लेक्सिबल होना चाहिए, रिजिड नहीं होना चाहिए कि हाँ जो 1947 से चलता आ रहा है वही फॉलो अप हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। फिर इन्होंने कुछ रिकमेंडेशन दी कि स्कूल प्रैक्टिस होनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, तो more time should be given to school practice assessing the student performance, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा अगर स्कूल प्रैक्टिस करवाएंगे तो बच्चा जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा स्किल्स जो है उसके अंदर डेवलप होंगी। समझ आई, समझ आई, कौशल का विकास होगा। सूटेबल मॉडल स्कूल होना चाहिए। मॉडल स्कूल वही आ गया जहाँ पे साथ में होता है, ठीक है, इसको हम टीचिंग प्रैक्टिस स्कूल भी कह सकते हो आप। तो सूटेबल सूटेबल स्कूल भी शुड बी, क्या लिखा है यार ये, सूटेबल मॉडल स्कूल शुड लिख दो यहाँ पे, ठीक है, शुड यहाँ पे लिख दो, थोड़ा सा अपडेट कर दो, क्या आ जाएगा, should be used for practising training, ठीक है, या फिर ऐसे भी ठीक है कि suitable school be used for practising training के लिए या प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के लिए वहाँ पे होना चाहिए मॉडल स्कूल। और मेक द बेस्ट वही आ गया कि टीचिंग प्रैक्टिस वही आ गया, and make best of it, यानी टीचिंग प्रैक्टिस करवाओ और बच्चे के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा जो भी बेस्ट चीज़ें हैं वो लेके आओ उससे बाहर। वही बताया हमने ऊपर कि जो भी उसके अंदर इनेट क्वालिटीज़ हैं, ठीक है, ट्रेनिंग दे के उनको आप जो है उनको क्या कर दो, शेप कर दो, समझ आई। उसके बाद देखो यहाँ पे फ्लेक्सिबल कोर्स होना चाहिए, वही बताया मैंने कि theory course should be flexible and adaptable to local circumstances. उसके बाद कहता है कि supervise school practising not less than twelve weeks in a year, वही आ गया। सुपरवाइज मतलब आपका एक सुपरवाइजर होना चाहिए और वो आपको सुपरवाइज करेगा, और जो आपकी टीचिंग प्रैक्टिस है वो ट्वेल्व वीक से कम नहीं होनी चाहिए एक साल के अंदर। और इन्होंने कहा कि सुपरवाइज़र जो है may or may not present throughout the twelve weeks, not mandatory, मतलब ज़रूरी नहीं है कि सुपरवाइज़र आपको बारह के बारह जो भी आपके ट्वेल्व वीक्स हैं वो आपको सुपरवाइज करे, ठीक है, थोड़ी देर करे, जैसे फर्स्ट वीक करा, सेकंड करा, और बीच बीच में बाद में आता रहे, समझ आई। तो ये इन्होंने रिकमेंड करा। उसके बाद इन्होंने बोला कि ड्यूरेशन एंड स्ट्रक्चर बोल दी इन्होंने कि कुछ कितना कार्यकाल चलेगा। तो इन्होंने बोला teacher training should be a one year, PG course following graduation, मतलब एक साल का होना चाहिए, ठीक है। और पीजी कोर्स के बाद, जो कि ग्रेजुएशन के बाद पीजी होगा, पीजी के बाद एक साल का जो आपका टीचर ट्रेनिंग होना चाहिए, इन्होंने बोला। फिर इन्होंने बोला three year UG degree, one year PG degree and then one year teacher training course, ये वही आ गया, ठीक है। और प्रैक्टिकल ट्रेनिंग वही आ गया, ठीक है, कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिकल जो है वो इंस्टीट्यूशन उसके साथ। Teacher training college should have attach practice school होना चाहिए, बता दिया मैंने आपको, मॉडल स्कूल जिसको कहते हैं। करिकुलम इन्होंने क्या बोला कि पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए, तो curriculum of teacher training should include general education, teaching methods, psychology and practice teaching, ये सारे के सारे करिकुलम के अंदर होने चाहिए। देखो जनरल एजुकेशन वही आ गया जिसके अंदर प्रिंसिपल्स, कंसेप्ट वगैरह सीखेंगे हम, मेथड कौन कौन से होते हैं पढ़ाने के वो सीखेंगे, बच्चे की साइकोलॉजी, बच्चे की डेवलपमेंट के अगर रिलेटेड सीखना है तो साइकोलॉजी जरूरी पढ़नी पड़ेगी, और टीचिंग प्रैक्टिस की प्रोविज़न भी होनी चाहिए ताकि बच्चा जो है वो टीचिंग प्रैक्टिस जो है उसको प्रैक्टाइज्ड कर पाए एंड उसके अपने अंदर स्किल्स डेवलप कर पाए। सैलरीज एंड स्टेटस, तो इन्होंने बोल दिया कि इंक्रीज़ कर दो सैलरी एंड अलाउंस जो है टीचर्स के लिए to attract attention of talented individual to the profession, ताकि जो भी टीचर हैं वो जॉब पर जॉब पर आते रहें, रिटेन रहें, ठीक है, छोड़ के ना चले जाएं, ठीक है, हमारी सैलरी नहीं है, ठीक है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, प्रॉपर एकदम अप्रोप्रिएट उनकी सैलरी होनी चाहिए, अलाउंस प्रोविजंस होनी चाहिए। फिर उन्होंने बोला कि कंटिन्यूस प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए भी कुछ इन सर्विस प्रोग्राम लेके आओ, ठीक है, और ओरिएंटेशन कोर्स लेके आओ। Establishment of educational research institution भी आपको एस्टेब्लिश करने हैं जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च हो रिलेटेड टू पैडागोगी मेथड, जो जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, ठीक है, क्या क्या कि जो भी पैडागोगी मेथड होते हैं, ठीक है, फिर से गलत, तो जो भी पैडागोगी के रिलेटेड मेथड्स होते हैं, ठीक है, क्या क्या करंट ट्रेंड्स हैं, कैसे कैसे हम जो है वो इंक्लूसिविटी को प्रमोट कर सकते हैं, तो उसके रिलेटेड भी रिसर्च होने के लिए, रिसर्च करने के लिए आप जो है वो एजुकेशनल जो रिसर्च इंस्टीट्यूशन है उनको ओपन करो, और फाइनेंशियल सपोर्ट भी जो है वो आपको प्रोवाइड करनी है to students pursuing teacher education. तो ये इनकी कुछ रिकमेंडेशन थी, इसके साथ आप इसका कंक्लूजन लिख दोगे जो भी हमने ऊपर पढ़ा, ठीक है। तो that's it, that's it, that's it, इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। देखो अब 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 मैंने ऊपर क्यों करवाया आपको, फॉर एग्जांपल आपको आ जाता है ओनली ओनली राधाकृष्णन कमीशन, अब ध्यान से सुनना, ठीक है। अगर राधाकृष्णन कमीशन सिर्फ आ जाता है तो क्या इससे काम हो पाएगा आपका ट्वेल्व मार्क्स के अंदर? नहीं हो पाएगा ना, इससे ज़्यादा आपको मिलेगा भी नहीं कहीं, ठीक है, ठीक है। और ये क्वालिटी है, क्वांटिटी तो है नहीं, तो ये आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। थोड़ा थोड़ा इसमें से जो मैंने ये से ये पढ़ा, ठीक है, एग्जामिनेशन वैल्यूएशन, तो इसमें क्या है, तीन ही पॉइंट है, चार पॉइंट है, तो लिख तो सकते हो आप इसमें, ठीक है, कि यूनिफॉर्म मार्किंग सिस्टम होना चाहिए, वाइवा वगैरह होना चाहिए, ठीक है। तो आप इनको और ज़्यादा कंजेस्टेड कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो? येस कर सकते हो। टू टू पॉइंट्स के अंदर, जैसे four four five five words के अंदर एक सेंटेंस लिख के आ जाओ, हो जाएगा आपका, ठीक है। अब देखो यहाँ पे, अब हम वीडियो लंबा हो जाएगा, कोई बात नहीं, हम कंप्लीट करेंगे इसको आज।
जहाँ तक होगा, जहाँ तक मेरा गला जवाब नहीं दे जाता, ठीक है। अब देखो यहाँ पे Kothari Commission आ जाता है हमारा सेकंड कमीशन जो कि आपके सिलेबस के अंदर है, ठीक है। तो Introduction में लिखोगे आप वही क्या लिखोगे, सर कमीशन जो है वो सेट की गई थी या अपॉइंट की गई 1964 के अंदर, to give advice to the government on the action to be taken for the development of education at all level, मतलब हर एक स्तर पर, pre primary, primary, higher education, तो हर एक लेवल पर हम कैसे जो है वो या कौन कौन से एक्शन जो है वो ले सकते हैं जो एजुकेशन है, हमारी शिक्षा है उसके विकास के लिए। तो एक कमीशन जो है वो अपॉइंट की गई 1964 के अंदर, जिसका नाम था Kothari Commission. लिख सकते हो, सिंपल है, साधारण है, इससे ज़्यादा सिंपल भाषा नहीं हो सकती। और याद रखना इसके चेयरमैन कौन थे, डॉक्टर डी एस कोठारी, जिनका फुल नाम था दौलत सिंह कोठारी। और ये तब के चेयरमैन भी थे यूजीसी के, यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन जो है हमारी, उसके चेयरमैन भी थे तब ये। थर्ड कमीशन बनाई गई थी After Independence फोर्टीन जुलाई 1964 के अंदर इसको सेटअप करा गया और इन्होंने अपना काम शुरू कर दिया सेकेंड अक्टूबर 1964 को, ठीक है। अपनी रिपोर्ट जो है वो सबमिट करवाई इन्होंने ट्वेंटी नाइन्थ जून 1966 को, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और Kothari Commission को हम लिखते हैं कैसे, 64 66, सबको पता है, समझ आई। और इनका जो रिपोर्ट का टाइटल था वो क्या था, एजुकेशन एंड नेशनल डेवलपमेंट, शिक्षा और राष्ट्रीय विकास, समझ आई, समझ आई, ये इनका टाइटल था। उसके बाद देखो 17 मेंबर थे इसके, 17, ठीक है, जिसमें 5 फॉरेन एक्सपर्ट भी थे। कंट्रीज़ के नाम याद करने होंगे तो कर लेना, नहीं तो कोई बात नहीं। यूएसए से थे, ठीक है, यूके से थे, यूएसएसआर, फ्रांस और जापान से थे, ठीक है। अब Kothari Commission क्यों, वही Kothari Commission, तो इनका मेन क्यों, मतलब क्यों अपॉइंट किया इन्होंने Kothari Commission को, तो to provide a road map for educational development and policy formulation, मतलब कि आप जो है वो हमें एक रोड मैप दो, एक नक्शा बना के दो कि हम कैसे जो है वो शिक्षा का जो है वो विकास कर सकते हैं और कैसे हम जो है वो पॉलिसीज़ बना सकते हैं शिक्षा को बेहतर बनाने के लिए, ठीक है। फिर आ जाएगा contribution to the progress and growth of nation, कि हम कैसे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, कैसे प्रोग्रेस कर सकते हैं, कैसे ग्रोथ जो है विकास कर सकते हैं नेशन का, ठीक है। तो उसके लिए भी कैसे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं ये बताओ, रिकमेंडेशन करो हमें। फिर identify areas of improvement in different level of education, यानी अलग अलग स्तर पे जो हमारे शिक्षा के अलग अलग स्तर होते हैं वहाँ पे कौन कौन से एरियाज हैं जहाँ पे हमें इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, सुधार की ज़रूरत है, वो आप जो है आइडेंटिफाई करो, उनको पहचानो, फिर हमें बताओ। फिर address disparities in educational access and equality, sorry quality, ठीक है, कि आपको एड्रेस करना है कि क्या क्या डिस्पैरिटीज़ हैं, ठीक है, यानी असमानताएं हैं कहाँ पे एजुकेशनल असेस में। जैसे होता है ना कि कुछ लोगों के पास जो है वो एजुकेशन नहीं पहुँच रही है, जो पुअर हैं, या फिर जो डिसएडवांटेजेस सेक्शन है, डिसएडवांटेज्ड सेक्शन है जो हमारी सोसाइटी की, या फिर क्वालिटी जो एजुकेशन है उसमें कहाँ पे कमियाँ हैं, ठीक है, क्या असमानताएं हैं, वो आपको एड्रेस करनी है। फिर होलिस्टिक रिफॉर्म लेके आओ, ठीक है, होलिस्टिक मतलब संपूर्ण रूप से, in education, यानी संपूर्ण रूप से कैसे रिफॉर्म लेके आ सकते हैं एजुकेशन के अंदर, उसके करिकुलम के अंदर, टीचर ट्रेनिंग, इंफ्रास्ट्रक्चर एटसेट्रा, और बाद में address issues of educational inequality and social justice. तो इसके रिलेटेड भी आपको जो इश्यूज हैं, ठीक है, सोसाइटी के अंदर, वो भी आपको एड्रेस करने हैं। इसीलिए इन्होंने बनाई क्या, Kothari Commission. कर लोगे, ईजी है, सिंपल है, इससे ज़्यादा सिंपल नहीं भी नहीं हो सकता। अब देखो थोड़ा सा रिपोर्ट के बारे में लिखोगे आप, लिखोगे कि नहीं लिखोगे? यस लिखोगे। तो रिपोर्ट वही आ गया, सबमिटेड कब करी थी, ट्वेंटी नाइन जून नाइनटीन नाइनटी सिक्स के अंदर। रिपोर्ट जो है वो चार सब पार्ट्स के अंदर डिवाइडेड थी, ठीक है। और जैसे हमने देखा था ऊपर राधाकृष्णन कमीशन जो थी उसकी रिपोर्ट जो थी टू वॉल्यूम थे। फर्स्ट जो था रिकमेंडेशन, सेकंड जो था वो जो भी उन्होंने डेटा यूज़ करा था स्टडी के लिए। इन द सिमिलर वे में यहाँ पे पार्ट वन जो है वो जर्नल इशू के रिलेटेड था, ठीक है, जो सामान्य हमारे इशूज़ हैं। और पार्ट सेकंड जो था वो studied the stages of education, जो अलग अलग स्टेजेस होती हैं एजुकेशन की, उन्होंने स्टडी करा उस पर। थर्ड पार्ट के अंदर इन्होंने रिकमेंडेशन और प्रोग्राम जो रिकमेंड करे, ठीक है। और पार्ट फोर्थ के अंदर डील विद एडिशनल पेपर के साथ डील करता था, समझ आई। तो ये आप लिख दोगे, आसान है, इससे ज़्यादा आपको करना भी नहीं है। Report was based on four themes थे इनके, क्या क्या थीम्स थे। पहला, प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है, ठीक है, प्रोडक्टिव मीन पैदावार नहीं, वो वाली पैदावार नहीं, मतलब हमारी जो एजुकेशन है वो प्रोडक्टिव इंटेलेक्चुअल जो है वो चीज़ें पैदा करे, ज़्यादा से ज़्यादा कैसे कंट्रीब्यूट कर सकती है, ठीक है, विकास के लिए, चाहे वो किसी भी प्रकार का विकास हो। Promoting national and social integration, वही आ गया, सामाजिक और राष्ट्रीय एकीकरण को प्रमोट करना है, ठीक है। और मॉडर्नाइजेशन वही आ गया, एंड एजुकेशन, शिक्षा और आधुनिकीकरण, ठीक है, कि ज़्यादा से ज़्यादा हमें मॉडर्न टेक्नोलॉजी कैसे इंटीग्रेट करनी है, कैसे यूज़ कर सकते हैं उसका, उसको कैसे हम जो है वो इंटीग्रेट कर सकते हैं एजुकेशन में वो, और बच्चों को कैसे सिखा सकते हैं जो भी टीचर्स हैं, ताकि वो आगे जाके उसका उपयोग कर सकें इन टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में। डेवलपिंग करना moral, social and spiritual values, ठीक है, यानी विकास करना नैतिकता की भावना, सामाजिक, ठीक है, भावनाएं, और स्पिरिचुअल यानी आध्यात्मिक वैल्यूज़ जो है वो डेवलप करना, उसका विकास करना किसके अंदर, बच्चों के अंदर। तो ये इनके कुछ चार थीम्स थे, ठीक है, कि एजुकेशन जो है वो ऐसी होनी चाहिए जो ये चार चीज़ें करे। फिर रिकमेंडेशन क्या थी इस कमीशन की, तो सर इन्होंने बोला कि कॉमन स्कूल सिस्टम होना चाहिए, ठीक है, सबके लिए, और प्रोवाइड इक्वल अपॉर्चुनिटी, मतलब हर बंदे को जो है वो इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करनी चाहिए टू ऑल चिल्ड्रन, चाहे उनका कोई भी सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड क्यों ना हो, सामाजिक आर्थिक स्थिति या कहीं से भी बिलोंग क्यों ना करते हो, लेकिन हमें उनको कॉमन सिस्टम जो एजुकेशन सिस्टम है या स्कूल सिस्टम है वो प्रोवाइड करना है और इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करनी है। फिर इन्होंने क्या बोला, Free compulsory education for children up to age fourteen, यानी चौदह साल की उम्र तक हमें उनको फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करनी है और कंपलसरी यानी अनिवार्य, ठीक है। तो ये आप सबको भी पता है, हमारी एलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी है, एलेवेंथ ही है ना, ठीक है। एटी सिक्स अमेंडमेंट कब हुई थी ये आप डेट बताओगे मुझे। उसके अंदर इन्होंने एक फंडामेंटल ड्यूटी डाल दी थी। वैसे R T E right to act, right to education act जो है हमारा, उसके अंदर भी ये लिख रखा है। फिर आ जाएगा फ्लेक्सिबिलिटी एंड बैलेंस करिकुलम होना चाहिए, ठीक है, कि करिकुलम हमारा फ्लेक्सिबल होना चाहिए पहली बात तो, कि अडाप्टेबल होना चाहिए, अपडेटेबल होना चाहिए according to the need and the जो भी हमारे करंट ट्रेंड चलेंगे सोसाइटी में, ठीक है। उसके बाद आएगा दैट वुड प्रमोट क्रिएटिविटी, और करिकुलम जो है वो हमारा इस प्रकार से होना चाहिए कि जिससे बच्चे के अंदर जो है वो रचनात्मक सोच जो है उसका विकास हो, क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप हो, होलिस्टिक वही आ गया, ठीक है, सब संपूर्ण रूप से डेवलपमेंट विकास होना चाहिए लर्नर का, ठीक है, ऐसा करिकुलम होना चाहिए, यानी सर्वांगीण विकास बोल लो आप, ऑलराउंड डेवलपमेंट, समझ आई। फिर इन्होंने करा सुजेस्ट थ्री लैंग्वेज फार्मूला भी सुजेस्ट करा था, आप सबको पता है, mother tongue, regional language, official language of state and English भी इन्होंने, ये आपको वो पता है सबको, ठीक है। और स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ एजुकेशनल सिस्टम जो है, स्टैंडर्डाइजेशन बना दिया उसको कि आपको ये पैटर्न फॉलो करना ही करना है, ten plus two plus three जो कि फॉलो होता आ रहा है, समझ आई। Throughout the country ten year जो अब आपके पहले हो जाएंगे फर्स्ट क्लास से लेके टेन तक, फिर टू ईयर जो अब आपके हो जाएंगे इलेवंथ ट्वेल्थ में, और थ्री ईयर आपके हो जाएंगे ग्रेजुएशन में, सबको पता है। उसके बाद वुमेन एजुकेशन, होलिस्ट हॉस्टल वगैरह, ठीक है, और स्कूल्स वगैरह भी इनके लिए ओपन करो, ठीक है, विद प्रॉपर फैसिलिटीज़। और अप्रोप्रिएट स्टूडेंट टीचर रेशो होनी चाहिए, ठीक है, और improve the quality of teacher education and training, ये वही आ गया, इसमें समझाने की ज़रूरत नहीं है कि जो क्वालिटी है ना Teacher Education की उसको भी बढ़ावा दो, ठीक है, और जहाँ पे हम उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं उनके ऊपर भी थोड़ा ज़्यादा आप फोकस करो, ठीक है, इंस्टीट्यूशन के अंदर। और establish more universities, colleges and promote research and innovation, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ ओपन करो, कॉलेजेस ओपन करो और रिसर्च और इनोवेशन को ज़्यादा बढ़ावा दो, ठीक है, कि बच्चे जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा उनके अंदर ताकि इनोवेटिव आइडियाज़ आएँ, ठीक है, और वो रिसर्च यानी खोज करके चीज़ों को सीखें, ठीक है, और साइंटिफिक जो उनके अंदर इंक्वायरी की एक थिंकिंग होती है या उनके अंदर जो एक एटीट्यूड होता है वो डेवलप करना। फिर develop technical and professional education भी जो है वो विकास करना है, ठीक है। वोकेशनल एजुकेशन वही आ गया, ठीक है, किसी पर्टिकुलर ऑक्यूपेशन के लिए रेडी करना उनको, प्रैक्टिकल स्किल्स डेवलप करो उनके अंदर ताकि बच्चे जो हैं उनके अंदर जो है वो पर्टिकुलर किसी ऑक्यूपेशन को लेके वो सारी स्किल्स डेवलप हों ताकि वो प्रॉपर कहीं पे एम्प्लॉयबिलिटी के चांसेस जो है वो बढ़ जाएं, ठीक है। प्रमोट ही करो अडल्ट एजुकेशन को भी जो है वो प्रमोट करने को बोला इन्होंने, एंड डिस्टेंस एजुकेशन इनकॉर्पोरेट करो, ठीक है, आप सबको पता है। Ensure the wellbeing of student, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है, बच्चों जो है वो वेलबींग उनका भी जो है उसका ऊपर भी ध्यान रखना है आपको। लैंग्वेज प्रमोशन के लिए भी इन्होंने बोला कि संस्कृत जो भी अपनी रीजनल लैंग्वेज है एंड इंटरनेशनल लैंग्वेज जो है इनको प्रमोट करो। और जो टीचर की जो वर्किंग कंडीशन है वो फेवरेबल होनी चाहिए और एडिक्वेट सर्विस कंडीशन होनी चाहिए, फ्रीडम होनी चाहिए to conduct research and publish finding, तो उनके पास जो है वो आज़ादी होनी चाहिए कि वो रिसर्च कर सकें एंड अपनी जो भी फाइंडिंग, जो भी चीज़ें वो फाइंड करते हैं वो उसको पब्लिश कर सकें। फिर आ गया integration of math and science subject का जो है वो इंटीग्रेशन, एकीकरण, सबको पता है, इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच सबने पढ़ा है। उसके बाद provision for scientific sorry sufficient libraries, कि सफिशिएंट लाइब्रेरीज के लिए प्रोविज़न होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइब्रेरीज होनी चाहिए, लेबोरेटरीज की फैसिलिटीज़ होनी चाहिए एंड फंडिंग फॉर एजुकेशन भी ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए। समझ आई? ज़्यादा से ज़्यादा अगर ये चीज़ें होंगी तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है वो प्रैक्टिकली एक्सपेरिमेंट कर पाएंगे बच्चे एंड साइंटिफिक इंक्वायरी या फिर रिसर्च करके चीज़ें जो है वो सीखने की कोशिश करेंगे और उनके अंदर भी क्रिटिकल क्रिएटिविटी ये सारी चीज़ें डेवलप होंगी। एक्सपेंशन ऑफ स्कूल, यानी स्कूल का नंबर जो है वो बढ़ा दो, वही आ गया। और introducing a system of incentives for teacher to improve the quality of teaching, वही आ गया कि इंसेंटिव्स जो है वो जो सिस्टम है उसको इंट्रोड्यूस करो, ठीक है, ताकि जो क्वालिटी ऑफ टीचिंग है वो भी उसमें कहीं ना कहीं इंप्रूवमेंट हो। System of assessment and evaluation adaptation, वही आ गया कि प्रॉपर सिस्टम होना चाहिए आंकलन करने का और मूल्यांकन करने का। मूल्यांकन समझते हो ना आप, टेस्ट लेते हो, objective test, long answer type test. Assessment just आंकलन होता है कि कितना बच्चे ने सीखा। फ़र्क यही होता है असेसमेंट और इवैल्यूएशन में कि इवैल्यूएशन में क्या होता है कि आप यहाँ पे कुछ नंबर वैल्यूज़ देते हो बच्चों को, ठीक है, जो कि कहीं ना कहीं काम आती हैं बच्चे के। आगे भी इसकी टाइप्स होती है, आपने पढ़ा हुआ फॉर्मेटिव सुमेटिव, बताने की ज़रूरत नहीं है। Integration of education with economic planning, और जो असेसमेंट होती है ये क्या होती है, इसमें फीडबैक मिलता है और इंप्रूवमेंट के चांसेस ज़्यादा होते हैं, ठीक है, कि बच्चा सॉरी टीचर जो है वो अकॉर्डिंगली अपनी मेथोडोलॉजी चेंज करता है, ठीक है, कहाँ पे सुधार की ज़रूरत है वो असेसमेंट से पता चलता है, आंकलन जिसको बोलते हैं। Integration of education and economic planning के साथ जो है वो एजुकेशन को इंटीग्रेट करो, ठीक है, कि उसी के हिसाब से पॉलिसीज़ बनाओ, ठीक है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हम जो है वो एजुकेशन को प्रमोट कर सकें। Allocation of funds to states should be based on their population के आधार पर जो है वो स्टेट को फंड जो है वो एलोकेट करने चाहिए and should be used for expansion and improvement of education को बढ़ावा देने के लिए, उसका विकास करने के लिए यूज़ करना चाहिए। उसके बाद increase access to education for all people specially in rural areas, यानी ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो आपको क्या करना है, लोगों को एजुकेशन की जो असेस है वो प्रोवाइड करनी है। Introduction of new approaches to teaching and learning के लिए न्यू न्यू अप्रोचेस मेथड जो है वो लेके आने हैं, ठीक है, क्रिएटिव तरीके से। उसके बाद देखो यहाँ पे encourage community participation in education system में, वही आ गया, समुदाय जो होते हैं हमारे उनकी पार्टिसिपेशन होनी चाहिए एक्टिव।
Curricular reforms, introduction of new course of study जो है वो आप लेके आ सकते हो, ठीक है। और जैसे अभी कोविड आया तो कुछ टाइम बाद देखना कोविड भी आपका सिलेबस के अंदर या करिकुलम के अंदर ऐड हो जाएगा, ठीक है। फिर आ जाएगा टीचर ट्रेनिंग भी इम्प्रूव्ड होनी चाहिए एंड टीचर भी selected based on their qualification and experience के आधार पर हमें उनको अपॉइंट करना है, सिलेक्ट करने हैं, ठीक है। Access to higher education for all individual of society groups disadvantage section, वही आ गया कि जो हायर एजुकेशन है उसकी भी असेस हमें जो है वो हर एक सेक्शन को जो है वो देनी है सोसाइटी के अंदर, ग्रुप्स जो भी डिसएडवांटेज ग्रुप्स हैं या सोसाइटी है, सेक्शन है सोसाइटी की। फिर reorientation of educational system to make it more relevant as per need of society, वही आ गया, मतलब रीऑर्गेनाइज कर दो। Expansion of secondary education to meet the need of growing population, expand मतलब बढ़ा दो नंबर ऑफ स्कूल जो भी हैं हायर एजुकेशन के, और साइंस एंड टेक्नोलॉजी का विकास भी करना है, इसको भी ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा देना है। अब आ जाती है मेजर रिकमेंडेशन क्या थी, तो ये आप लिख दोगे। Education for increasing productivity, science integration कर दो, वर्क एक्सपीरियंस बच्चों को जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा ऐसी, ऐसा करिकुलम बनाओ कि जिससे बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो चीज़ें एक्सपीरियंस करके सीखें, एक्टिविटी करके सीखें। वोकेशनल एजुकेशन वही आगे किसी पर्टिकुलर ऑक्यूपेशन के लिए रेडी कर दो, उनके अंदर वो वाली स्किल्स डेवलप कर दो। साइंटिफिक एंड टेक्निकल एजुकेशन हो गया, इंप्रूवमेंट ये आ जाएगा। फिर आ जाएगा education for social and national integration, वही आ जाएगा कि कॉमन स्कूल सिस्टम होना चाहिए, सोशल सर्विस प्रोग्राम्स हो गए, कम्युनिटी पार्टिसिपेशन हो गया, language, literature, philosophy, history teaching, ये सारे हमें एडअप करने हैं, ठीक है। कि सोशल और नेशनल इंटीग्रेशन ये ऊपर भी पढ़ा हमने, वही है, दैट्स वाई हम थोड़ा फास्ट फास्ट रीड कर रहा हूँ मैं। अब देखो एजुकेशन फॉर मॉडर्नाइजेशन मतलब आधुनिकीकरण के लिए, तो इसमें innovation, new ideas, new technology, new approaches of teaching learning, ठीक है, नई तकनीकें जो होती हैं सीखने की, पढ़ाने की, और टीचिंग ऑफ वोकेशनल सब्जेक्ट भी हमें जो है वो करवाने हैं, जैसे ट्रेड के रिलेटेड, कॉमर्स के रिलेटेड हो गया, एग्रीकल्चर के रिलेटेड हो गया, ठीक है। डेवलपमेंट ऑफ डेमोक्रेसी, ठीक है, तो awareness of right and duties क्या है सिटीजन की, वो भी हमें उनको सिखानी है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ क्या है हमारी, राइट्स क्या है हमारे, और सेंसिटिविटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी की फीलिंग जो है यानी सेंसिटाइज करना है हमें स्टूडेंट्स को। उसके बाद आएगा social culture and moral values development, ये वही आ गया, study of major religion of the world, culture heritage etcetera. और एजुकेशन स्ट्रक्चर हमारा आ जाएगा कि यूनिफॉर्म एजुकेशन स्ट्रक्चर होना चाहिए, ten plus two plus three. और वर्किंग डेज कितने बोले इन्होंने, two thirty four, very very important है। ऊपर वालों ने कितने बोले, राधा कृष्णन कमीशन है वन एटी डेज, समझ आई, यानी थर्टी नाइन वीक्स होने चाहिए स्कूल के लिए एंड टू हंड्रेड ट्वेल्व डेज होने चाहिए college and pre primary school के लिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे करिकुलम कैसा होना चाहिए, तो इन्होंने बोला कि लोअर प्राइमरी लेवल पे मदर टंग या रीजनल लैंग्वेज का यूज़ करो और मैथमेटिक्स, ईवीएस, हेल्थ एजुकेशन वगैरह उनको सिखाओ, समझ आई। अपर प्राइमरी की बात करें तो इन्होंने बोला दो लैंग्वेजेस होनी चाहिए, एक तो रीजनल और दूसरा हिंदी और इंग्लिश, ठीक है। मैथमेटिक्स, साइंस ये आप पढ़ लोगे, इसमें कुछ इतना है नहीं।
उसके बाद आएगा लोअर सेकेंडरी में थ्री लैंग्वेजेस बोला इन्होंने, ठीक है। नॉन हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स में वही आ जाएगा, पहले तो मदर टंग या जो भी रीजनल लैंग्वेज है उनका, दूसरा हिंदी, तीसरा इंग्लिश का उनको, ये थ्री लैंग्वेज फार्मूला आ जाएगा। कहाँ पे? जहाँ पे नॉन हिंदी स्पीकिंग है। और जहाँ पे हिंदी स्पीकिंग है वहाँ पे पहले मदर टंग, रीजनल लैंग्वेज, फिर हिंदी और इंग्लिश, फिर कोई एक मॉडर्न लैंग्वेज, ठीक है, हिंदी को छोड़ के। समझ आई? फिर आ जाएगा हायर सेकेंडरी में कोई दो लैंग्वेजेस, ठीक है, और एनी मॉडर्न लैंग्वेज या फिर कोई फॉरेन लैंग्वेज भी आप यहाँ पे सिखाओगे उनको, और एनी क्लासिकल लैंग्वेज दूसरा आ जाएगा हमारा, ठीक है, ठीक है। उसके बाद सब्जेक्ट आप सारे के सारे पढ़ाओगे, ये आपको बताइए। और रिकमेंडेशन क्या आती है Teacher Education पे, यहाँ से आपका शुरू हो जाएगी सही स्टोरी। अब आप फिर से बोल रहे होंगे कि ये एक्स्ट्रा क्यों लिखा, तो एक्स्ट्रा इसीलिए लिखा क्योंकि देखो यहाँ पे भी टीचर के रिलेटेड ही है, ये भी तो टीचर के रिलेटेड ही था कहीं ना कहीं, ये भी तो टीचर ही बनेंगे, अगर कोई पढ़ रहा है तो टीचर तो बनेगा ही ना, ठीक है। अगर साइंस इंटीग्रेशन कर रहे हैं, ठीक है, न्यू टीचिंग यहाँ पे आया ना, new approaches of teaching learning, तो पढ़ाने की नई नई तकनीकें, तो है तो टीचर, Teacher Education के रिलेटेड ही है ना, टीचर ही बनेगा वो, तभी तो सीखेगा कि कैसे पढ़ाना है मुझे नए तरीकों से, कौन कौन से नए तरीके होंगे, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे रिकमेंडेशन ऑन Teacher Education, तो थोड़ा सा ब्रेक ले लूँ मैं, थोड़ा सा एक मिनट के लिए पानी पी लेता हूँ मैं। तो अब देखो यहाँ पे, अब मैं बता देता हूँ फिर से, अगर आपको आ जाता है ना, ध्यान से सुनना फिर से, अगर आपको एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ जाता है कि बताओ पोस्ट Independence के बाद Teacher Education की रेलिवेंस क्या आती है, ठीक है, तब आप जो है वो थोड़ा थोड़ा लिखोगे, ठीक है, जो रिकमेंडेशन रिकमेंडेशन लिख रखी है ना मैंने वही लिखोगे, ठीक है, समझ आई। लेकिन अगर अलग से आता है ट्वेल्व मार्क्स के अंदर तो फिर आपको पूरा लिखना पड़ेगा, ठीक है, फिर पूरा लिखना पड़ेगा। और जितना ज़्यादा हो सकता है ना, जैसे ये हायर एजुकेशन था तो इनके ना छोटे छोटे साइनॉप्सिस वगैरह बना लेना, ठीक है, फ्लो चार्ट जो होते हैं हमारे, एक मिनट रुको यार, ठीक है, यानी साइनॉप्सिस या फिर फ्लो चार्ट या फिर जो भी ट्री डायग्राम है वो बना के जरूर आओगे आप, ठीक है। अब देखो यहाँ पे रिकमेंडेशंस क्या है Teacher Education के ऊपर, किसकी सर, Kothari Commission की। तो इन्होंने कहा मोस्ट इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन जो थी Teacher Education was the establishment of A I C T E. अब ये क्या है sir, All India Council for Teacher Education, ये इनकी सबसे बड़ी रिकमेंडेशन थी और इन्होंने एस्टेब्लिशमेंट हो गया किसका, ए आई सी टी ई का।
और क्या क्या रोल थे आई ए आई सी टी के, इन्होंने बोला कोऑर्डिनेट, प्रमोट करना and improve the standard of teacher education का जो स्टैंडर्ड है उसको प्रमोट, बढ़ावा देना, उसको इम्प्रूव करना, सुधार लाना उसमें, ठीक है। और regulation and accreditation of teacher education institution, समझ आई, रेगुलेट करना, पॉलिसीज बनाना, रूल्स बनाना। फिर A I C T to advise state and central government on teacher education related issues and matter, जो भी इसके रिलेटेड होंगे, Teacher Education के रिलेटेड इश्यूज होंगे, मैटर्स होंगे, वो उनके रिलेटेड जो है वो स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट को एडवाइस करना, ठीक है, कि हम कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, कैसे इन प्रॉब्लम्स को जो है वो टैकल कर सकते हैं। फिर इंकरेज करना, बढ़ावा देना research and innovation teacher education में, ठीक है, ये भी इसके रोल थे। फिर आ जाएगा emphasising the need of continuous training of in service teacher, तो बढ़ावा देना कि क्यों क्यों ज़रूरत है हमें जो ऑलरेडी टीचर लगे हुए हैं। तो सर अगर हमें कंटिन्यूस ग्रोथ चाहिए ना प्रोफेशन में टीचर की, तो हमें उनको ट्रेनिंग देनी पड़ेगी, क्योंकि जो आज से दस साल पहले चीज़ें थी वो आज नहीं है। तो अगर आज जो चीज़ें हैं, जैसे आज क्या आ गया, आईसीटी आ गया, हर एक स्कूल इंस्टीट्यूशन के अंदर यूज़ होता है। तो अगर हम टीचर को ट्रेन नहीं करेंगे तो टीचर को तो चलाना नहीं आएगा, तो वो क्या सिखाएगा बच्चों को, कुछ भी नहीं सिखाएगा। समझ आई आपको, ठीक है। So A I C T to propose systematic programme of pre service and in service education for teacher के लिए प्रपोज यानी बनाना, and A I C T to coordinate and determining standard of teacher education, ये वही आ गया। फिर उसके बाद remove the existing isolation of teacher education from university से, ये भी इनकी रिकमेंडेशन थी, ठीक है, कि ये जो आइसोलेशन है ना, ये जो दोनों अलग अलग है ना, कि Teacher Education अलग से होगा, यूनिवर्सिटी जो है वो टोटली कुछ और ही पढ़ाएंगे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इन्होंने बोला इंटीग्रेट कर दो, ठीक है, यूनिवर्सिटी के अंदर Teacher Education पढ़ाना शुरू कर दो। तो ये वही आ गया introduction of education and pedagogy of as independent discipline and as elective subject in course के अंदर, ठीक है। समझ आई, समझ आई, समझ आई कि Introduction कर दो किसका सर, एजुकेशन का, एंड पेडागोगी जो भी हमारे आर्ट ऑफ टीचिंग या टीचिंग के रिलेटेड जो भी सब्जेक्ट होंगे, ठीक है, as independent discipline and as elective subject को कोर्स के अंदर, ठीक है। उसके बाद establishment of school of education in selected university के अंदर आपको क्या करना है, एजुकेशन के स्कूल जो है वो ओपन करने हैं, एस्टेब्लिश करने हैं, to develop teacher education and research in education, यानी Teacher Education के अंदर रिसर्च और Teacher Education को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। फिर आ जाएगा remove existing isolation of teacher education from school से, ठीक है। तो इन्होंने बोल दिया कि establish an extension service department in each institution के अंदर आपको एक्सटेंशन सर्विस डिपार्टमेंट जो है वो एस्टेब्लिश करना है, E S T A B L I S H, ठीक है।
Pre primary, primary and secondary level पे, हर एक लेवल पे, ठीक है। आपको ओपन करना है एक एक्सटेंशन सर्विस डिपार्टमेंट। उसके बाद एस्टेब्लिश कर दो इफेक्टिव अलमोनी एसोसिएशन। ये वही होते हैं अलमोनी, आपको पता है क्या होते हैं, जो ऑलरेडी पास आउट हुए होते हैं, ठीक है, जो सीनियर्स होते हैं, तो उनको ब्रिंग आउट करना, ठीक है, यानी इकट्ठा करना, फिर उनसे सजेशन वगैरह लेना, ठीक है। और वही आ गया कि कैसे डिज़ाइन करना है करिकुलम, देन उसके ऊपर कोई डिसीजन लेना, अपनी अपनी जो आइडियाज़ हैं वो शेयर करना, थॉट्स। टीचिंग प्रैक्टिस स्कूल होने चाहिए और programmer to improve the quality of teacher education, वही आ गया, प्रोग्रामर नहीं होगा, प्रोग्राम्स आएगा कि प्रोग्राम्स लेके आओ जिससे जो हमारी क्वालिटी ऑफ Teacher Education है वो इम्प्रूव हो। वर्किंग डेज जो है वो टू थर्टी होने चाहिए और two years professional course for primary teachers who have completed secondary school courses कर चुके हैं, उनके लिए दो साल का प्रोफेशनल कोर्स लेके आओ। एंड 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 कहाँ गए था, one year professional course for graduate students के लिए। और establishment of state board of teacher education, हर एक स्टेट के अंदर आप एस्टेब्लिश कर दो। State board of teacher education should conduct survey of teacher education programs, curricula and revision of existing teacher education program. यानी स्टेट जो बोर्ड बनेगा ना Teacher Education का, उसको फिर क्या करना चाहिए, कंडक्ट करना है, ठीक है, सर्वे कंडक्ट करने हैं किसके ऊपर, Teacher Education प्रोग्राम जो भी चल रहे हैं, ठीक है, करिकुलम जो भी उसका है, ठीक है, और रिवीजन करना मतलब रिवाइज करना, अगर कहीं पे अपडेट की ज़रूरत है या कोई न्यू चीज़ ऐड करनी है, कोई डिलीट करनी है, तो वो भी जो है वो इसका काम बोल दिया इन्होंने कि स्टेट बोर्ड को जो भी बनेगा Teacher Education का वो करेगा। फिर आ जाएगा development and introduction of new professional courses for headmasters and teacher educators. वही आ गया कि नए नए जो है वो कोर्स लेके आओ, किसके लिए सर, जो भी हेडमास्टर्स वगैरह हैं, ठीक है, एंड टीचर एजुकेटर जो भी है। फिर आ जाएगा सेकेंडरी जो टीचर रहेंगे हमारे, क्योंकि हमारा जो Kothari Commission है ये ऑल लेवल ऑफ एजुकेशन के लिए था, ठीक है। तो सेकेंडरी टीचर जो होंगे, इन्होंने बोल दिया कि staff of secondary training colleges should have double master degree होनी चाहिए, एक अकेडमिक में, ठीक है, और दूसरा एजुकेशन में। अकेडमिक सब्जेक्ट वही आ गया, जैसे आप बायो पढ़ाते हो, फिजिक्स पढ़ाते हो, हिस्ट्री पढ़ाते हो। उसके बाद बोला appoint qualified specialist in subject, मतलब जो ऑलरेडी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के स्पेशलिस्ट हैं उनको अपॉइंट करो। ऑर्गेनाइज करो सेमिनार, ठीक है, sorry summer institution for in service training of staff, ये आपको पता है समर के अंदर ट्रेनिंग होती है, सबको पता है, छुट्टियाँ पड़ती हैं जब। और adequate scholarship for teacher trainees के लिए फैसिलिटीज़ होनी चाहिए। प्राइमरी टीचर के बारे में उन्होंने बोला कि staff in this institution for training primary teachers should hold a master degree होनी चाहिए, आइदर इन एजुकेशन या फिर academic subject as well as B Ed भी होनी चाहिए, या तो अकेडमिक सब्जेक्ट में, ठीक है, तो या फिर एजुकेशन में, समझ आई, और उसके साथ साथ बीएड की भी होनी चाहिए। कंक्लूजन आप लिख दोगे और इसी के साथ हमारा हो जाता है ये ख़त्म, और मैं भी यहाँ पे इसको कर दूंगा ख़त्म। वैसे थोड़ा ही है, ठीक है, कर लेते हैं कंप्लीट, ठीक है, कर लेते हैं कंप्लीट, कोई बात नहीं, एक घंटा दस पंद्रह बीस मिनट का हो जाएगा, कोई बात नहीं। तो शुरू करते हैं यहाँ पे। अब देखो दो तो हमने पढ़ लिए, ठीक है, दो तो हमने पढ़ लिए कमीशन, एक तो राधा कृष्णन कमीशन पढ़ लिया हमने और सेकंड हमने Kothari Commission जो है वो पढ़ लिया, दो हो गए हमारे, ठीक है। अब हम लास्ट देखेंगे that is the Chattopadhyay Committee Report 83-85। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि national commission on teacher education 1 कहा जाता है इसको, समझ आई, ठीक है। तो कमीशन जो थी थोड़ा सा लिखोगे, सर प्रोफेसर डीपी यानी देवी प्रसाद Chattopadhyay जो से चेयरमैन थे, और इसको कहा जाता है कमीशन को also known as national commission on teacher education. समझ आया, समझ आया, national commission on teacher education 1 कहा जाता है इसको। एस्टेब्लिश कब हुआ सर? 1983 में, सॉरी। एंड रिपोर्ट कब सबमिट करवाई सर? 1985 में, ठीक है। और इसकी जो रिपोर्ट थी उसका जो टाइटल था उसका क्या नाम था सर? टीचर एंड सोसाइटी, यानी शिक्षक और समाज। समझ आई, समझ आई। अब देखो यहाँ पे क्या था, क्या था मेन इनका, retention of talented person in teaching profession में रिटेंशन रखना है, नो ऐसा नहीं नौबत नहीं आनी चाहिए कि वो जॉब छोड़ के भाग जाए। एम्फेसाइज करा किस पे, टीचर वेलफेयर पे and their status in society में, उनका जो ओहदा है सोसाइटी में उसके ऊपर इनका ज़्यादा फोकस था, उन्होंने इसको ज़्यादा बढ़ावा दिया और टीचर के वेलफेयर के बारे में ज़्यादा सोचा, यानी उसकी वर्किंग कंडीशंस, उसकी सैलरी के बारे में, ठीक है। और इन्हांस करने को बोला इन्होंने professional qualities, to review and recommend improvement in the existing training for teachers, यानी pre service and in service में जो भी टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम थे उसको इन्होंने क्या करा, रिव्यू करा और रिकमेंड करा कि कहाँ कहाँ पे इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। समझ आई, जो ऑलरेडी ट्रेनिंग प्रोग्राम थे टीचर के लिए, ठीक है। उसके बाद देखो इन्होंने कुछ रिकमेंडेशन दी, ठीक है, सुझाव दिए कि ड्यूरेशन जो होगी ना Teacher Education की वो should be extended for two to two years, मतलब 2 साल से ज़्यादा कर दो, नहीं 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 नहीं, मतलब एक्सटेंड कर दो टू टू ईयर्स, मतलब 2 साल तक कर दो एक्सटेंड, ठीक है। और नंबर ऑफ वर्किंग डेज इतने कितने बोल दिए, कितने बोल दिए इन्होंने, 220 डेज इन ईच ईयर के अंदर होने चाहिए। आफ्टर सेकेंडरी स्कूल 4 या फिर 5 ईयर का जो है वो प्रेफर्ड, जो भी सही लगे, teacher education certificate should be introduced, मतलब ऐसा सिस्टम होना चाहिए। समझ आई, समझ आई कि 4 साल का या 5 साल का जो भी प्रेफर्ड आप चूज़ करते हो Teacher Education सर्टिफिकेट प्रोग्राम जो है वो इंट्रोड्यूस करना चाहिए। एंड फॉर 12th क्वालिफाइड जो भी स्टूडेंट हैं उनके लिए 2 साल का elementary teacher education programme implement करना चाहिए। समझ आई, समझ आई। और जो 10th क्वालिफाइड स्टूडेंट है उनके लिए 4 साल का इंटीग्रेटेड Teacher Education कोर्स जो है वो इम्प्लीमेंट करना चाहिए। बहुत सरल भाषा है, ठीक है, बहुत सरल। उसके बाद देखो सिलेक्शन टेस्ट जो है वो should be conducted, very very important, सबसे ज़्यादा अच्छी रिकमेंडेशन।
कि अगर टीचर एजुकेशन प्रोग्राम के लिए बच्चों को सिलेक्ट करना है तो पहले तो उनका टेस्ट लो। जैसे होता भी है जी सी ओ ई जम्मू में अगर कोई पढ़ा होगा तो उसको पता होगा, जो गवर्नमेंट कॉलेज से करके आए हुए हैं, वहाँ पे टेस्ट होते हैं, ठीक है। जो भी हमारे तीन गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, ठीक है, एक आई ई एस सी श्रीनगर के अंदर है, एक कंपोजिट रीजनल सेंटर है और सी आर सी, और एक जी सी ओ ई जम्मू है। यहाँ पे तीनों के लिए जे के बोब जो है वो कंडक्ट करता है एग्ज़ाम, ठीक है। बहुत अच्छा कॉलेज है, बहुत अच्छी पढ़ाई होती है। माई एक्सपीरियंस वहाँ पे teaching practice best part of my life, ठीक है, सबसे बढ़िया जो स्कूल के अंदर होता है। अब देखो यहाँ पे टेस्ट, इन्होंने बोला जो टेस्ट लेंगे ना तो उसके अंदर हमारे अलग अलग हो सकते हैं, जैसे कम्बिनेशन ऑफ रेटिंग स्केल, ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ सकते हो आप, ठीक है, टेस्ट ले सकते हो, ग्रुप डिस्कशन कर सकते हो, पर्सनल इंटरव्यू भी ले सकते हो। तो इस प्रकार से आपका जो है वो सिलेक्शन होना चाहिए स्टूडेंट्स का फॉर टीचर एजुकेशन प्रोग्राम के लिए। फिर कंसिडरेशन ऑफ द फिजिक, यानी जब भी हम सेलेक्ट कर रहे हैं बच्चे की तो उसकी फिजिक हो गया, जनरल अवेयरनेस कितनी है उसकी, attitude towards life of student की जो लाइफ है उसके प्रति उसका कैसा नज़रिया है, वो भी हमें सारी चीज़ें जो है वो माइंड में रखनी है वाइल सिलेक्शन प्रोसेस या while selecting candidate for teacher training programme. Duration क्या होगी टीचिंग सॉरी टीचिंग प्रैक्टिस की, तो इन्होंने बोला चार वीक की होनी चाहिए थर्ड सेमेस्टर के अंदर, सॉरी थर्ड ईयर के अंदर, और थ्री वीक की होनी चाहिए फोर्थ ईयर के अंदर, समझ आई। और करिकुलम ऑफ टीचिंग प्रोग्राम का जो भी होगा, सॉरी टीचर एजुकेशन प्रोग्राम का, वो इन्होंने बोल दिया कि उसके अंदर हमारा थ्योरी के कंपोनेंट आएंगे, जिसके अंदर हम प्रोफेशनल प्रिपरेशन के बारे में पढ़ाएंगे, कैसे उसको प्रोफेशनली रेडी करना है, जनरल एजुकेशन वगैरह पढ़ाएंगे, और प्रैक्टिकल कंपोनेंट के अंदर हमारे टीचिंग प्रैक्टिस वगैरह आ जाएंगे, इंटर्नशिप वगैरह। अब इन्होंने ही बोला था कि हमें ना टीचिंग प्रैक्टिस के बजाय हमें क्या बोलना है, इंटर्नशिप, शायद इन्होंने ही बोला था, लिखा भी होगा मैंने कहीं पे, चलो कोई बात नहीं। तो याद रखना कि जो हमारी Chattopaadhyay Committee थी ना, इन्होंने ही बोला था कि हम अगर हम अगर टीचिंग प्रैक्टिस के बजाय इंटर्नशिप टर्म यूज़ यूज़ करेंगे तो वो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है, क्योंकि वो थोड़ा ब्रॉड चीज़ें कवर करता है, ठीक है, क्योंकि teaching practice just teaching practice ही कवर करता है कि आपको टीचिंग प्रैक्टिस करनी है। इंटर्नशिप के अंदर बहुत सारी एक्टिविटीज़ आती हैं, आपको स्कूल विजिट करना है, आपको टीचिंग प्रैक्टिस करनी है, वहाँ पे जाके एक्टिविटीज़ करवानी है, ठीक है, जैसे conduct morning assembly in the school, पता है आप सबको, visit to pre primary school, visit to high school, visit to an innovative centre, सबको पता है, पता है, ठीक है। अब देखो प्रॉपर इवैल्यूएशन क्राइटेरिया होना चाहिए to measure teacher students qualities. इन्होंने बोला कि उस अगर हमें टीचर जो भी स्टूडेंट है उसकी क्वालिटीज़ को अगर असेस करना है, इवेल्युएट करना है, मूल्यांकन करना है, तो उसके लिए कोई प्रॉपर क्राइटेरिया होना चाहिए, ठीक है, कि उसका एटीट्यूड कैसा है टूवर्ड वर्क, जो भी कार्य है उसके प्रति उसका नज़रिया कैसा है, अफेक्शन फॉर स्टूडेंट यानी बच्चों के प्रति भावना कैसी है उसके दिल में, इन्वॉल्वमेंट इन एक्टिविटीज़ कैसी है उसकी। अगर ये सारी चीज़ें हमें आंकलन करना है, मूल्यांकन, तो उसके लिए प्रॉपर इवैल्यूएशन क्राइटेरिया भी होना चाहिए।
फिर देखो यहाँ पे identification of teachers who are expert in use of education technology, कि ऐसे टीचर्स जो कि एक्सपर्ट हैं एजुकेशन टेक्नोलॉजी के अंदर, उनको आइडेंटिफाई करो, पहचानो, और हर एक जो भी स्कूल है या एजुकेशन कॉलेज है वहाँ पे उनको पोस्ट कर दो, समझ आई, डिप्लॉय या लगा दो। फिर आ जाएगा कैपिटल ग्रांट होनी चाहिए, ठीक है, सफिशिएंट कैपिटल जो है वो ग्रांट यानी पैसे की जो है वो ग्रांट मिलनी चाहिए to upgrade and expand the physical facilities of teacher education, जो भी इंस्टीट्यूशन है, ठीक है, I N S T I T U T I O N S लिख दो यहाँ पे, ठीक है। तो उनको हम ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो फिजिकल फैसिलिटीज़ जो है उनको बढ़ावा कर सके या बढ़ा सके, ठीक है, जो भी हमारे Teacher Education इंस्टीट्यूशन है, तो उसके लिए सफिशिएंट आपको ग्रांट भी प्रोवाइड करनी चाहिए। 1 ईयर बी एड कोर्स 220 days with higher working hours होनी चाहिए, यानी टीचिंग प्रैक्टिस के लिए ज़्यादा टाइम देना है हमें, तो इन्होंने रिकमेंड करा। उसके बाद आएगा student teacher should obtain experiences in their other task also, जैसे ऑर्गेनाइजिंग कैसे करना है एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ इवेंट में, जैसे आप जो है वो डिबेट कंपटीशन करवा रहे हो, ठीक है, तो कैसे उसको ऑर्गेनाइज करना है, ठीक है, और बहुत सारी एक्टिविटीज़ जो है हम करवाते हैं, ठीक है, तो वो भी यहाँ पे आपको उसको एक्सपीरियंस गेन करना चाहिए, किसको, जो स्टूडेंट टीचर है गेन करना चाहिए, सॉरी। फिर आ जाएगा डीलिंग विद कम्युनिटी, कि कम्युनिटी के साथ कैसे डील करना है, समुदाय जो भी है आसपास, टीचिंग टेक्निक्स, तो इसके रिलेटेड भी उसको क्या करना चाहिए, proper, proper experience and knowledge यहाँ पे गेन करनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद आएगा वर्ड इंटर्नशिप, ये लिखा हुआ है देखो, word internship should be used instead of teaching practice, क्योंकि इंटर्नशिप के अंदर ना बहुत सारी चीज़ें जो है वो कवर होती हैं, कंप्रिहेंसिव यानी इन अ वास्ट एरे, समझ आई, समझ आई, जो कि मैंने ऊपर बताया। As it conveys more comprehensive idea of teacher education, वही आ गया। अब देखो यहाँ पे selection of trainees for teacher profession या टीचिंग प्रोफेशन, फैक्टर्स में भी टेकन इनटू कंसिडरेशन, कौन कौन सी चीज़ें हमें ध्यान में रखनी है, गुड फिजिक, ठीक है, लिंग्विस्टिक एबिलिटी कैसी है उसकी, कम्युनिकेशन स्किल्स कैसी है बच्चे की, वो सारी चीज़ें ध्यान में रखनी है, जनरल मेंटल एबिलिटी कैसी है उसकी, ठीक है, जनरल अवेयरनेस कैसी है उसके बारे, उसके बारे में नहीं, उसके अंदर अबाउट वर्ल्ड कैसी जानकारी है उसको, ठीक है, कितनी जागरूकता है वर्ल्ड के बारे में, एटीट्यूड एंड पर्सपेक्टिव क्या है उसके, आ, और capacity of good human relation है कि नहीं है, ठीक है, दूसरों से वो कैसे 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 वार्तालाप करता है, कम्युनिकेट करता है, कंडक्ट करता है, तो ये सारी चीज़ें आपको, अ, ध्यान में रखनी है while selecting the candidate for teacher education programme. Professional preparation through कैसे कर सकते हैं हम sir, study of education psychology, sociology, education philosophy, तो ऐसे कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। साइकोलॉजी पढ़ाएँगे तो उसके अंदर साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल आएँगे, मोटिवेशन हो गया जैसे पढ़ा है आपने, ठीक है, लर्निंग थ्योरीज होगी जैसे, ठीक है, बच्चे की डेवलपमेंट हो गया जैसे सबको पता है, ठीक है, कौन कौन से स्टेप्स होते हैं चाइल्ड डेवलपमेंट के, ठीक है, कौन कौन से डोमेन्स होते हैं चाइल्ड की डेवलपमेंट के, चार डोमेन होते हैं हमारे, कौन कौन से होते हैं डोमेन आप मुझे बताओगे, ठीक है। तो पहला क्या होता है सर? कॉग्निटिव, संज्ञानात्मक। दूसरा सर सर इमोशनल, भावनात्मक। तीसरा सर मॉरल, नैतिकता। चौथा सर सोशल डेवलपमेंट है, आप सबको पता है, सी टेट के अंदर भी आता है, याद रखना, ठीक है। तो teaching practice, soft skill learning, ठीक है। और बाद में इन्होंने बोल दिया कि four year integrated course for senior secondary school education leading to graduation and training, ये तो बता दिया मैंने आपको। और elementary teacher should have two years training course after class twelfth, ये भी बता दिया। और on job training for untrained first class graduates, post graduates followed by full training through contract programs के थ्रू उनको भी ट्रेनिंग भी देनी चाहिए, इंपॉर्टेंट नहीं है, रहने देना, ठीक है। फिर उनके अंदर प्रमोट करना है सेकुलरिज्म, वही आ गया कि अपना कोई धर्म नहीं होता, सब धर्म बराबर। अमंग स्टूडेंट्स मॉडर्नाइजेशन, वही आ गया आधुनिकीकरण एंड मॉडर्न कंट्री, ठीक है, new new tools, innovation, ideas और प्रोडक्टिव पीपल डेवलपमेंट करनी है हमें कि ऐसे लोग डेवलप करने हैं जो कहीं ना कहीं देश की डेवलपमेंट के लिए कंट्रीब्यूट करें इन फ्यूचर। समझ आई? कंक्लूजन लिख दोगे ना अब, लिख देना, ठीक है। Research and innovation, strengthening institutional capacities, inclusive education, वही आ गया समावेशी शिक्षा, और मिनिमम क्वालिफिकेशन कितनी होनी चाहिए ऊपर से देख बता दिया मैंने आपको। सिलेक्शन ऑफ ट्रेनिंग कैसे होनी चाहिए, करिकुलम रिफॉर्म कैसे लाना चाहिए, ठीक है, according to the need of society, और फ्लेक्सिबल होना चाहिए, ठीक है। और इंटीग्रेशन ऑफ आईसीटी, ये भी उनको सिखाना है कि कैसे हमें जो है वो इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी को इंटीग्रेट करना है इन टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में। और कंटिन्यूस प्रोफेशनल डेवलपमेंट जिसको हम सीपीडी भी कहते हैं, यानी इसके लिए इन सर्विस बड़े सारे जो आप समर इंस्टीट्यूशन ट्रेनिंग जो है प्रोग्राम लेके आओ, और इवेल्यूशन एंड असेसमेंट कैसे करनी है, ये आ जाएगा हमारा कंक्लूजन। लिख दोगे, लिख दोगे, और इसी के साथ ख़त्म हो जाता है हमारा। बोला था ना मैंने पंद्रह मिनट लगेंगे, उतने ही लगे। तो दैट्स इट, इसी के साथ हमारा यूनिट हो चुका है ख़त्म, ठीक है। तो अभी मुझे आपका इंतज़ार रहेगा। देखो आपको लगता है कि अगर हमने आपके लिए मेहनत की है ना, की है ना, कि अब ध्यान से सुनो थोड़ी सी चीज़ें, मेरे को पेज ढूंढने दो पहले, थोड़ा सा खाली मिल गया। पॉइंट नंबर वन, ठीक है, पॉइंट नंबर वन ये है कि ये जो नोट्स हैं, ठीक है, पहली बात मल्टीपल सोर्सेज से बनाए हुए हैं, ठीक है, जो कि आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहने वाले हैं। गारंटी नहीं दे रहा हूँ मैं, बता रहा हूँ, ठीक है। बाकी अगर आपकी चॉइस है, कहीं से अगर आपको अच्छा लगता है तो आप वहाँ से भी कर सकते हो, लेकिन ऐसे सिस्टमेटिक तरीके से आपको कहीं नहीं मिलेंगे, इतना मैं भी ये आपको श्योरिटी दिला देता हूँ, ठीक है। तो अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए ना, तो जैसे मैंने आपको बताया था क्या करना है आपको, ठीक है, मैं देखूंगा, ठीक है। आपके पास तीन दिन का टाइम है, जब मैं यूनिट सेकंड शुरू करने वाला हूँ, ठीक है, उसके भी नोट्स रेडी हो चुके हैं। तो यूनिट सेकंड देखो, दस दिन में मैं आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट करवा सकता हूँ, इतनी मैं गारंटी दे देता हूँ आपको, कहीं नहीं जाना है आपको बस। और आपको कोई नोट्स भी नहीं बनाना है, मैं इतना भी आपको आश्वासन दिला देता हूँ। बस सिंपली आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, आपको सपोर्ट चाहिए मेरे को, ठीक है, और मेरे को लगना चाहिए कि नहीं बच्चों का सपोर्ट है, ठीक है, जो कि मेरे को अभी तक कहीं ना कहीं नहीं लगा है। दस पंद्रह बच्चे हैं जो बिल्कुल ही बहुत ज़्यादा सिंपैथाइजर हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा उनका सपोर्ट है और काफ़ी अच्छे मेरे को उनके रिव्यूज़ भी मिलते हैं, जिससे मुझे भी ना काफ़ी अच्छी मोटिवेशन मिलती है, ठीक है। तो वो चीज़ चाहिए अपने को भी लाइफ में, ठीक है। बाकी हम आपसे कुछ नहीं मांग रहे, ठीक है, तो बस इतना सा आपको करना है, ठीक है, और बाकी जितना पॉसिबल होगा मैं आपकी हेल्प करूँगा, ठीक है, मैं इस चीज़ की गारंटी दे रहा हूँ, ठीक है। तो अभी देखोगे कितनी सपोर्ट है, ठीक है। जैसे आप मैं नेक्स्ट जो है वीडियो लेके आऊँगा, ठीक है, तो मैं देख लूँगा, ठीक है, उसके हिसाब से मैं आपको ये पीडीएफ दे दूँगा, ठीक है। Telegram का आपको लिंक मिल जाएगा कहाँ पे, डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। Simply tap on the link, आप जब पहुँच जाएंगे हमारे Telegram चैनल पे, ठीक है। तो उसके बाद जो है वो आप वहाँ से जाइए और, और क्या कर लो, डाउनलोड कर लेना, ठीक है, पीडीएफ सिंपल भाषा में, और इसी का प्रिंट आउट निकाल लेना, कुछ नहीं करना, ब्लैक एंड वाइट में निकाल लेना, ठीक है, प्रिंट आउट, और आराम से पढ़ना, ठीक है। फिर क्लियरली प्रोवाइड कर दूंगा मैं, ऐसे एनोटेटेड वाली नहीं, ठीक है। और बाकी जहाँ पे मैंने रेक्टिफाई करी हैं चीज़ें, फिर आपको दिक्कत हो जाएगी, कोई बात नहीं, कर लेना रेक्टिफाई, ठीक है। वीडियो तो देखो ही देखोगे मेरी आप, ठीक है, ठीक है। सो दैट्स इट, मिलते हैं अगली वीडियो में जल्दी, ठीक है। और तब तक आप फुल सपोर्ट करो, ठीक है, फुल सपोर्ट करो, जितना सपोर्ट करोगे तो आपको भी उतना ही, बोलते हैं ना, जितना गुड़ डालोगे उतना मीठा मिलेगा। कोई बात नहीं, हम ऐसे भी आपको मीठा ही देंगे, डोंट वरी, लेकिन, लेकिन आपका भी सपोर्ट चाहिए हमें। So bye bye and have a good day and happy learning.